Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं अभिषेक कुमार, पूरी Magnet Brains की टीम आप लोगों के साथ मेहनत कर रही है और आप लोगों को चैनल के साथ बने रहना है बस। और ये जो वीडियो आप लोग सुन रहे हैं, ये वीडियो एक one shot revision का वीडियो है। तो 10th क्लास स्टूडेंट्स, अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं एग्जाम की, मतलब आपके स्कूल में अगर एग्जाम होने वाले हैं या कोई टेस्ट होने वाले हैं, तो एक चैप्टर इस वीडियो में आप लोग कंप्लीट कर रहे हैं। वो चैप्टर क्या है? तो वो चैप्टर है हमारा some applications of trigonometry, जो कि एनसीईआरटी बुक में चैप्टर नंबर 9 है। तो 10th क्लास स्टूडेंट्स, ये वीडियो आपके काम की तब है जब आप लोग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं या एनसीईआरटी बुक की तैयारी कर रहे हैं। तो एनसीईआरटी बुक में से ऐसे क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं, कहां पे एक मार्क्स दो मार्क्स के क्वेश्चंस आ सकते हैं, तीन मार्क्स के किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, कुछ एमसीक्यूज, तो एमसीक्यूज को भी हम लोग कोशिश करेंगे इस चैप्टर में कवर करने की। एक बहुत छोटा सा एक प्यारा सा चैप्टर है जो कि एट्थ क्लास चैप्टर के बाद में नाइन्थ क्लास चैप्टर आपको दिखेगा, जहां पे आपने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज और trigonometry के बारे में समझा था। ठीक है, उस चीज को अपने जीवन में हमें कैसे अप्लाई करना है, मतलब एप्लीकेशंस हम लोग बेसिकली सीखने वाले हैं कि कहां कहां उनका प्रैक्टिकल यूज होता है। तो इस चैप्टर में आपको वो सिखाया जा रहा है और ये भी वन शॉट के अंदर सिखाया जाए, मतलब एक बहुत छोटी सी वीडियो के अंदर पूरा चैप्टर आपके सामने है, एग्जाम के लिए आपको बहुत फायदेमंद होने वाला है। तो चलिए वीडियो के साथ बने रहिए, हम लोग आज की शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। तो जब आप एनसीईआरटी बुक उठाते हैं तो चैप्टर की शुरुआत में एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दिया रहता है, उस इंट्रोडक्शन से हम अपनी बातें स्टार्ट करेंगे। तो इंट्रोडक्शन क्या दिया है उस पर ध्यान देना। छोटी छोटी बातें बताई हैं कि आपने किस प्रकार से पिछले चैप्टर में, पिछले चैप्टर मतलब जो अभी आप एट्थ चैप्टर पढ़ के आए हो जहां पे trigonometry के बारे में सिखाया, तो इन this chapter, इस चैप्टर के अंदर आप पढ़ने वाले हैं सब कुछ कुछ तरीकों को, some ways in which trigonometry is used in the life around you. आपके आसपास आने वाले जीवन में या इसके आगे अब आप कोई चीज अगर देखेंगे तो वहां पे trigonometry का प्रैक्टिकल यूज कहां होने वाला है वो आप इस चैप्टर में सीखेंगे। Trigonometry is one of the most ancient subject. आपने पिछले चैप्टर में ये समझा कि trigonometry एक बहुत पुराना सब्जेक्ट है, एंशिएंट टाइम से इसका जो विकसित हुआ था ये सब्जेक्ट, एक एंशिएंट टाइम का मतलब एक पुराने समय से चला आ रहा है। Trigonometry was invented because of its need arose in astronomy. तो एस्ट्रोनॉमी में किस प्रकार से trigonometry को इन्वेंट किया, तो ये चीज एस्ट्रोनॉमी से कहीं ना कहीं एक Maths में सब्जेक्ट जोड़ा गया है trigonometry. Since then the astronomers have used it. उस समय जो एस्ट्रोनॉमर्स होते थे वो भी trigonometry का यूज करते थे और आज भी यूज करते हैं। ठीक है, for instance to calculate the distances from the earth to the planet and stars. तो अर्थ पे खड़े होके कौन सा प्लैनेट कितना दूर है, ठीक है, या कितनी उसका डिस्टेंस है, इस चीज का कैलकुलेशन किया जाता था। ठीक है, trigonometry is also used in geography and in navigation. कहीं ना कहीं नेविगेशन और जियोग्राफी सब्जेक्ट के अंदर भी trigonometry का एक बहुत बड़ा यूज है।
The knowledge of the trigonometry is used to construct maps, determine the position of an island in relation to the longitudes and latitudes. तो यहाँ पे जो लास्ट लाइन में आपके लिखा है कि जो trigonometry की नॉलेज ली गई है वो बेसिकली यूज होती है, ये नॉलेज यूज होती है कहाँ पे, मैप्स का कंस्ट्रक्शन करने में। तो मैप्स बनाने के लिए या ये पता करने के लिए कि कौन सा आइलैंड किस पोजीशन पे है, कितनी दूरी पे है, कितने डिस्टेंस पे है in relation to the longitudes and latitudes. तो लॉन्गिट्यूड्स की हेल्प और लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड्स की हेल्प लेके हम लोग आइलैंड्स के जो डिस्टेंस है उसको भी कैलकुलेशन करने में trigonometry का यूज करते हैं। तो इस प्रकार से एक छोटा सा ये बहुत प्यारा सा इंट्रोडक्शन दिया हुआ है। लास्ट स्टेटमेंट जो पहले पेज पे दिया है वो ये कि we will see how trigonometry is used. इस चैप्टर में हम ये ये सीखने वाले हैं कि कैसे trigonometry का यूज होता है, किसमें, finding the heights and distance. तो हाइट्स और डिस्टेंस निकालने में किस तरीके से trigonometry का यूज होता है of various objects without actually measuring them. तो हम एक्चुअल मेजर करने की जगह पे हम कुछ रेशियोज की हेल्प लेके, जो आप लोगों ने पिछले चैप्टर में सीखा है, आपने वहां पे सीखा पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले वाले जो चीजें मैंने बताई थी, या आप लोगों ने एक पूरा कंप्लीट वीडियो सुना होगा, पूरी कंप्लीट थ्योरी आपने जो trigonometry की एट्थ चैप्टर पढ़ा होगा, उस चैप्टर के बेस पे हम एप्लीकेशंस पढ़ने वाले हैं। तो चलिए इस चीज का हम लोग शुरुआत करते हैं। तो यहां पे height and distance को कैसे कैलकुलेट करना है इस चीज के बारे में हम सबसे पहले जानते हैं। तो अभी ninth class sorry 10th class के लेवल पे आप लोग ये सीखने वाले हैं कि किस प्रकार से हाइट्स और डिस्टेंस को कैलकुलेट किया जाता है। इससे पहले कुछ टर्म्स हैं जो आपको जानना बहुत जरूरी है। वो टर्म्स आपको रेड लाइन में यहाँ पे दिखने वाले हैं, रेड लेटर्स मैंने लिखे हुए हैं, उन पे आप लोग अपना ध्यान बना के रखिएगा, क्योंकि इस चैप्टर के अगर बेस में जाना है तो आपको इन शब्दों का अर्थार्थ पता होना चाहिए, मतलब मीनिंग पता होना चाहिए, ठीक है। तो अगर आपको मीनिंग पता होगा तो ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत लड्डू हो जाते हैं, मक्खन हो जाते हैं, एकदम आसान हो जाते हैं, ठीक है। तो इस चैप्टर को और इजी करने के लिए इन शब्दों पे ध्यान जरूर आप रखिएगा। चलिए, in this figure the line AC drawn, इस फिगर के अंदर आप इस फिगर के अंदर आप देख रहे हैं कि एक एसी लाइन ड्रॉ की है, ठीक है। ये जो एसी लाइन है, ठीक है, drawn from the eye of the student, तो आपको एक इमेजिन करवाया जा रहा है यहाँ पे ये कि यहाँ पे मान लीजिए कोई छात्र खड़ा है, कोई स्टूडेंट खड़ा है और वो इस इस कुतुब मीनार को देख रहा है। तो कुतुब मीनार जो कि दिल्ली में पाया जा रहा है, ठीक है, पाया जाता है, उस कुतुब मीनार की अगर मुझे हाइट देखनी है, एक एक बच्चा आप जैसा एक स्टूडेंट अगर उस कुतुब मीनार के सामने जाके खड़ा होता है और वो जहां पे खड़ा है वहां पे जब उस कुतुब मीनार को देखता है वो, तो वो कैसे हाइट को कैलकुलेट कर सकता है कि इस कुतुब मीनार की हाइट कितनी है।
इस चीज को आप यहाँ पे समझने की कोशिश करना कि in this figure the line AC drawn from the eye of the student to the top of the Minar is called the line of sight. पहला जो वर्ड आपको ये सिखाया गया है कि ये जो देखने का तरीका है from the eye of the student, ठीक है, बच्चे के देखने का जो तरीका है, उसकी आँखों से जो लाइन बन रही है उस कुतुब मीनार की, उस लाइन को हम लोग कहते हैं मैथमेटिक्स के अंदर लाइन ऑफ साइट। ठीक है, कौन सी लाइन है? देखने वाली लाइन है, तो लाइन ऑफ साइट, साइट का मतलब देखना, तो लाइन ऑफ साइट ये आपको यहाँ पे समझाया है। The top of the Minar is called the line of sight. The student is looking at the top of the Minar. जब वो स्टूडेंट उस मीनार के एकदम टॉप पे देख रहा है तो जो लाइन बन रही है उसको कहते हैं लाइन ऑफ साइट। तो ये शब्द आपको यहाँ पे समझ आया। आगे समझना, the angle B A C so formed by the line of sight with the horizontal. अब जब वो उस मीनार को देख रहा होगा, मीनार से उसकी कुछ दूरी होगी, तो ये मीनार से जो दूरी है, ठीक है, ये जो डिस्टेंस है, वो जितनी दूरी पे खड़े होके टॉप को देख रहा है, तो फ्रॉम द हॉरिजॉन्टल बोला है, मीनार के बेस से उसकी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, ठीक है, और उसके वो जो लाइन ऑफ साइट के बीच का बनने वाला जो एंगल है, ये जो एंगल है, इसको हम एंगल ऑफ एलिवेशन कहते हैं। The angle B A C, B A and C, तो बी ए एंड सी। अब इस बात को समझना, ये स्टूडेंट की जो हाइट है, मान लीजिए अगर मैं स्टूडेंट हूँ तो स्टूडेंट की जो हाइट है वहाँ से चीज को नहीं देख रहे, ये क्या देख रहे हैं? Angle of elevation. Angle of elevation का मतलब मेरी आँखों की सीध में जो मीनार का बेस है, ऐसा मान लेते हैं कि मीनार का बेस मेरी आँखों की सीध में है और मैं यहाँ से मीनार को देख रहा हूँ, तो ये होगी लाइन ऑफ साइट और ये हो गया उसका एंगल ऑफ एलिवेशन, मतलब हॉरिजॉन्टल से बनने वाला जो एंगल है ये कहलाता है एंगल ऑफ एलिवेशन, ये कहलाता है एंगल ऑफ एलिवेशन। ये चीज आपको पता होनी चाहिए, क्लियर है? तो एंगल ऑफ एलिवेशन क्या होता है? Of the top of the Minar from the eye of the student. तो एंगल ऑफ एलिवेशन क्या होता है, लाइन ऑफ साइट क्या होता है, ये दो मैंने आपको शब्द बताए क्योंकि इस चैप्टर में इसका यूज बहुत ज्यादा होने वाला है। जब भी आपके सामने कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आएँगे तो उनमें इन शब्दों का यूज किया हुआ है, तो आपको ये चीज पता होनी चाहिए, ठीक है, कि angle of elevation, line of sight किसको कहेंगे। The line of sight is the line drawn from the eye. अब आप क्या समझे कि लाइन ऑफ साइट उसको बोलते हैं जो कि लाइन ड्रॉ होती है from the eye of an observer to the point in the object viewed by the observer. अगर मैं अब इसको क्लियरली बोलूं तो मैं यही बता रहा हूँ कि ऑब्जर्वर, ये, ये एक आपको यहाँ पे स्टूडेंट खड़ा हुआ दिख रहा है, ऑब्जर्वर की देखने आई से जो हॉरिजॉन्टल लेवल है और जो वो ऑब्जेक्ट को देख रहा है, जैसे यहाँ पे एक पतंग उड़ रही है तो ये जिस पतंग को देख रहा है इसके बीच में बनने वाला एंगल एंगल ऑफ एलिवेशन और लाइन ऑफ साइट कहलाता है। वही सिंपल लैंग्वेज में यहाँ पे लिख के आपको समझाया गया है। The angle of elevation of the point viewed is the angle formed by the line of sight The angle formed by the line of sight with the horizontal when the point being viewed is above the horizontal level, that is the case when we raise our head to look at the object. ठीक है, तो जब हम अपना सर उठाते हैं किसी ऑब्जेक्ट को देखने के लिए, उस ऑब्जेक्ट को देखने के लिए और हमारे यहां से जो आईज से हॉरिजॉन्टल लाइन बनती है, इनके बीच में बनने वाला एंगल आपको एंगल ऑफ एलिवेशन बोलना है। तो एंगल ऑफ एलिवेशन हमें यहां पर क्लियर होता हुआ नजर आ रहा है। अब आप दो मिनट के लिए इमेजिन करिए कि एक कोई लड़की है, a girl sitting on the balcony is looking down at the flower pot. अब यहाँ पे कोई एक लड़की है जो कि अपनी बालकनी में बैठी है, तो ड्राइंग यहाँ पे ये वाला नहीं, आप ऐसा इमेजिन करिए कि कोई स्टूडेंट है और वो अपनी बालकनी में बैठा है और ये उसकी हॉरिजॉन्टल लाइन है। ठीक है, तो हॉरिजॉन्टल मतलब उसके सामने वाली लाइन, उससे अगर वो नीचे रखी हुए फ्लावर पॉट को देख रही है, तो यहाँ पे एक फ्लावर पॉट रखा है जिसके फ्लावर को वो देख रही है, तो इस तरीके का भी एक एंगल बनता है। अभी तक जो एंगल बन रहा था वो ऊपर था, एंगल ऑफ एलिवेशन। अब मैं आपको सिखा रहा हूं एक वर्ड जिसको हम कहते हैं angle of depression. Angle of depression यहां पे क्या बताया, the girl sitting on the balcony is looking down at the flower pot placed on a stair of the temple. In this case the line of sight is below the horizontal. इस केस में देखने की जो लाइन ऑफ साइट है वो क्योंकि हॉरिजॉन्टल लाइन के नीचे है, हम नीचे का ऑब्जेक्ट देख रहे हैं, तो जब हम नीचे का ऑब्जेक्ट देखेंगे तो हमारी ये हॉरिजॉन्टल लाइन और उस ऑब्जेक्ट को जिसको हम देख रहे हैं, इन दोनों के बीच में बनने वाला जो एंगल है, ये एंगल कहलाता है angle of depression. The angle so formed by the line of sight with the horizontal is called the angle of depression. तो एंगल ऑफ एलिवेशन क्या होता है, एंगल ऑफ डिप्रेशन क्या होता है, लाइन ऑफ साइट किसको कहते हैं, तो ये तीन चीजें अभी तक आपने यहां पे समझ ली है। तो thus the angle of depression of a point on the object being viewed is the angle formed by the line of sight with the horizontal when the point is below the horizontal level. जब हम नीचे देखते हैं, हॉरिजॉन्टल लेवल से नीचे देखते हैं, तो ये कहलाता है एंगल ऑफ डिप्रेशन, और जब हम ऊपर देखते हैं तो ये कहलाता है एंगल ऑफ एलिवेशन। तो देख कहां से रहे हो, लाइन ऑफ साइट क्या बन रही है और हॉरिजॉन्टल लाइन क्या है, ये आपको समझना बहुत जरूरी है। क्लियर है ये चीज? तो यही यहां पे समझाया गया था जो शब्दों का अभी तक आपने यूज किया।
अब हम आ जाते हैं मुद्दे पे कि इस चैप्टर में क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है। तो हाइट्स एंड डिस्टेंसेस के जो क्वेश्चंस आते हैं उनको सॉल्व करने के लिए ये तीन बेसिक पॉइंट है जो आपको याद रखने हैं। इसको समझना, if you want to find the height, अगर आपको हाइट जाननी है तो यहां पे आपके सामने इस तरीके से कुछ राइट ट्रायंगल बनता है। आपने एट्थ चैप्टर में इसी समझी कि trigonometry का जो trigonometry जब हम पढ़ते हैं तो trigonometry का यूज जो है वो राइट ट्रायंगल हम लोग मान के चलते हैं, राइट ट्रायंगल में ही trigonometry का यूज करना है। तो अगर ये राइट ट्रायंगल है जिसके वर्टेक्स सी, बी और ए है, ठीक है, यहां से देखना ये जो है ये ई पॉइंट जो लिखा है ये उस स्टूडेंट का लेग्स का हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो हमें अभी ये चीज को कंसीडर नहीं करना। क्लियर है ये चीज? तो हमें क्या कंसीडर करना है, हमें देखने का लाइन ऑफ साइट क्या है और एंगल ऑफ एलिवेशन कहां बन रहा है। अगर आपको ये जानना है कि टोटल हाइट सीडी क्या है, इससे जो मैं यूज कर रहा हूं इससे आपको सी और बी पता चलेगा, लेकिन अगर आपको हाइट पता करनी है, टोटल सीडी अगर आपको निकालना है मीनार का, तो without actually measuring it what information do you need. अगर आपको ये कैलकुलेट करना है, मतलब अगर आपको प्रॉपर कैलकुलेशन की तरफ ना जाऊं, मैं वो पुराने मेजरमेंट के तरीके टेप लेके मीनार के ऊपर ना चढ़ूं, उन सब तरीकों से ना कैलकुलेशन करते हुए अगर मैं ये जानना चाहता हूं कि मैं अपने कॉपी और पेन को लेके किस तरीके से दो मिनट में चीज कैलकुलेट कर सकता हूं, तो उसको जानने के लिए आपको ये तीन चीजें पता होनी चाहिए। पहली चीज, the distance DE at which the student is standing. सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि स्टूडेंट की दूरी कितनी है जिसको वो देख रहा है, उस ऑब्जेक्ट मतलब उस पूरे ऑब्जेक्ट से उसकी दूरी क्या है। इसका मतलब आपको वो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस नोन होना चाहिए। तो आपको एक तो डिस्टेंस जो कि हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है वो नोन होना चाहिए। फिर वो कह रहा है the angle of elevation of the top of the minar. अगर आप ऊपर देख रहे हैं तो एंगल ऑफ एलिवेशन पता हो, अगर आप नीचे देख रहे हैं तो आपको एंगल ऑफ डिप्रेशन पता हो। तो ये तीन पॉइंट में ये बोल रहा है कि एक तो आपको एंगल ऑफ एलिवेशन नोन होना चाहिए, दूसरा आपको ये नोन होना चाहिए कि क्या डिस्टेंस है, और तीसरी चीज the height AE of the student. और आपको ये भी पता होना चाहिए कि स्टूडेंट की हाइट क्या है, क्योंकि भाई स्टूडेंट की जो हाइट है, ठीक है, वो भी मैटर करती है, क्योंकि यहां का डिस्टेंस उतना मैं कम कर दूंगा। तो मुझे अभी जो trigonometry का यूज करके डिस्टेंस पता चलेगा, मतलब हाइट पता चलेगी, वो बेसिकली सीबी पता चलेगी। अगर आपको हाइट ऑफ स्टूडेंट भी नोन है तो मैं इसको यहां पे ऐड कर दूंगा, उससे मुझे टोटल हाइट पता चल जाएगी सीडी, उस मीनार का सीडी मतलब वो जो टोटल हाइट है वो कितनी है।
तो कुछ क्वेश्चंस के साथ हम लोग शुरुआत करते हैं। Assuming that the above three conditions are known, how can we determine the height of the minar? मान लीजिए मुझे ये तीनों चीजें पता है। कौन सी तीन चीजें मैंने बोली? मुझे ये पता है कि मेरी उस ऑब्जेक्ट से दूरी कितनी है, मुझे ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस भी पता है, मुझे एंगल ऑफ एलिवेशन भी पता है, और मुझे स्टूडेंट की हाइट भी अगर नोन है। अगर ये तीन चीजें नोन है तो कैसे सॉल्व करेंगे इसको आप लोग समझना। चलिए आ जाते हैं अपने पहले एग्जाम्पल पे, ठीक है। तो एनसीईआरटी बुक का पहला एग्जाम्पल दो मार्क्स का आपको देखने को मिल सकता है। ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज का यहां पे मैं यूज करूंगा, देखना। A tower stands vertically on the ground. एक टॉवर मान लीजिए कि वो ग्राउंड पे एक वर्टिकली पोजीशन में है, यहां पे एक टॉवर है जो कि वर्टिकल पोजीशन में आपको दिख रहा है, ठीक है। अब आपको ये जानना है कि on the ground, from the point on the ground which is 15 metre away. अब एक ऐसा पॉइंट जो कि इस टॉवर से 15 मीटर की दूरी पे है, इस पूरे टॉवर से ये जो पॉइंट है ये मान लीजिए 15 मीटर की दूरी पे है, तो ये पॉइंट मैंने लिया टॉवर के सेंटर से, ठीक है। ये बी है, ये सी है, एक पॉइंट है सी जो कि 15 मीटर की दूरी पे है, away from the foot of the tower, the angle of elevation of the top of the tower is found to be 60 degree. ऐसा देखा गया कि मैं इस टॉवर की जब एकदम टॉप को देख रहा हूं उस समय वो जो एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है, मतलब लाइन ऑफ साइट, ठीक है, लाइन ऑफ साइट की बात की है तो line of sight with horizontal, ठीक है, इस एंगल ऑफ एलिवेशन वो 60 डिग्री है। तो मान लीजिए मुझे 60 डिग्री पता है, मुझे वो दूरी 15 मीटर की भी पता है। उसके बाद the angle of elevation of the top of the tower is found to be 60 degree, find the height of the tower. आप बताइए इस टॉवर की हाइट क्या होगी, मुझे ये हाइट कैलकुलेट करनी है। तो इस केस में अब बात को समझना, मैं यहां लिख लेता हूं सॉल्यूशन और इसके साथ में हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो क्योंकि मुझे ये सीबी डिस्टेंस पता है, तो मुझे क्या पता है, मुझे हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस पता है। तो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस यहां पे मैं लिख देता हूं, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ऑफ नया हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ये हमें क्लियरली 15 मीटर दिया है, तो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस हमें 15 मीटर दिया है, मतलब जो कि हमें सीबी की वैल्यू दी है, ठीक है। तो ये सीबी की वैल्यू दी है, यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनता हुआ दिख रहा है आपको, एक ऐसा ट्रायंगल दिख रहा है जो कि यहाँ पे 90 डिग्री बना रहा है। यहाँ पे ये पॉइंट सी है, ये बी है, सीबी आपको दिया है 15 मीटर, आपको एंगल ऑफ एलिवेशन दिया है 60 डिग्री, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूं एंगल ऑफ एलिवेशन।
एंगल ऑफ एलिवेशन, और एंगल ऑफ एलिवेशन मुझे दिया है 60 डिग्री, जिसको मैं यहां पर थीटा बोल देता हूं। मुझे थीटा की एंगल की वैल्यू पता है, ठीक है, मुझे डिस्टेंस पता है। अब मुझे क्योंकि h कैलकुलेट करना है तो h कैसे कैलकुलेट करें, यहां पर इस चीज के लिए अब आप समझना कि मुझे क्योंकि h कैलकुलेट करना है तो ये और ये मुझे नोन है, मतलब जो मुझे कैलकुलेट करना है वो ऊपर आएगा, मुझे h पता करना है। और trigonometry में एक रेशियो, मतलब ये परपेंडिकुलर कहलाता है, तो अगर मैं बोलूं ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, तो ए भी क्योंकि मुझे फाइंड करना है, मैं ऐसा बोल देता हूं कि मुझे फाइंड क्या करना है, इसको समझना, मुझे फाइंड करना था ए बी, ठीक है, और एक रेशियो मुझे trigonometry में पता है कि perpendicular upon base, perpendicular upon base, base कितना है वो है सीबी जो मुझे नोन है, और क्योंकि मुझे एंगल पता है 60 डिग्री, तो ऐसा मैं क्या रेशियो लगाऊं, ये किसका रेशियो बन रहा है, तो आप लोगों ने यहां पे सीखा था साइन कॉस टेन, ऐसे सीखा था, एक मैंने चार्ट पढ़ाया है आपको, नहीं तो आप लोगों ने कंप्लीट थ्योरी में एक चार्ट पढ़ा होगा कि sine cos tan cosec sec cot, ऐसे ऊपर नीचे जब मैं लिखता हूं तो इसमें रेशियो लिखने का तरीका है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है, हर हर बोले। यहां पे आप समझना कि A B upon C B अगर मैं देखूं तो ए बी क्योंकि परपेंडिकुलर है और सी बी क्योंकि बेस है, तो मुझे इस चार्ट से यह समझ आता है कि ऐसा रेशियो पी अपॉन बी वाला वो सिर्फ टेन के केस में बन रहा है। तो यहां पे क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि A B upon C B की वैल्यू टेन ऑफ 60 डिग्री हम कैलकुलेट करेंगे, टेन सिक्सटी डिग्री। तो टेन सिक्सटी डिग्री के लिए अब आपको टेन सिक्सटी डिग्री कैलकुलेट करना आना चाहिए, या आपको टेन सिक्सटी चार्ट में याद होना चाहिए, जहां पे आपने 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री का एक पूरा चार्ट पड़ा होगा। तो टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू क्या होती है, ए बी की वैल्यू क्या है, सी बी की वैल्यू क्या है, उन सब वैल्यूज को जब मैं सब्सटीट्यूट करूंगा तो मुझे ए बी निकलता हुआ दिख जाएगा। चलिए अपन इस साइड सॉल्व करते हैं और यहां पे समझने की कोशिश करना कि ए बी हमें पता है एच, ए बी को हमने क्या लिया था, एच लिया था, तो एच अपॉन सी बी की वैल्यू हमें यहां पे 15 दी है, तो h upon 15 is equals to h upon 15 is equals to tan 60 degree की वैल्यू, तो tan 60 डिग्री की वैल्यू कितनी वो लिख दो यहां पे।
यहां लिख देते हैं रूट थ्री। तो यहां पे फाइनली टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू रूट थ्री डालने के बाद एच की वैल्यू आपके सामने आएगी 15 मल्टीप्लाइड विथ रूट थ्री, मतलब 15 रूट थ्री। तो ये हाइट आई है, किसकी हाइट आई है ये? अगर आप ड्राइंग की तरफ देखें तो पोल के टॉप से लेके पोल के बेस तक की टोटल एच, एच जो है ये हाइट निकल के हमारे सामने आ गई, जो कि मीटर्स में आएगी। तो ये पूरी वैल्यू मीटर में आई है। ज्यादातर बच्चे ये गलती करके आते हैं, आप ये गलती मत करिएगा। तो एक बहुत प्यारा सा क्वेश्चन दो मार्क्स का आपके सामने इस प्रकार से आ सकता है। तो दो मार्क्स के क्वेश्चन मैं इसको बोलूंगा कि हो सकता है एनसीईआरटी बुक से इस प्रकार के क्वेश्चन दो मार्क्स में देखने को मिले। अब हम चलते हैं एक और एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल टू, ठीक है। तो एनसीईआरटी की बुक में ये चैप्टर बहुत छोटा सा चैप्टर है, तो ये वीडियो बहुत बड़ी नहीं है, वीडियो के साथ बने रहो। सिंपल से क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूं, आपको मार्क्स बता रहा हूं कि टीचर मार्क्स कैसे देती है, ठीक है, और कितने मार्क्स का चीज हो सकती है। अब यहां पे समझना क्या क्वेश्चन है। An electrician has to repair an electric fault. एक इलेक्ट्रिशियन को एक इलेक्ट्रिक फॉल्ट सुधारना था पोल पर चढ़ के, जिसकी हाइट जो है इन्होंने पांच मीटर दी है। दैट मीन्स अगर मैं बोलूं तो ये पोल जो है ए पॉइंट से लेके डी पॉइंट तक, ये टोटल जो हाइट है, ये हाइट इन्होंने मुझे दी है, और ये हाइट इन्होंने दी है मुझे पांच मीटर की, ठीक है, अच्छी बात है। उसके बाद ये बोल रहा है कि she needs to reach a point, she needs to reach a point. यहां पे ये समझ आता है कि जो इलेक्ट्रिशियन है वो एक फीमेल पर्सन है जो इसको पोल पे चढ़ के इस फॉल्ट को सुधारना है, ठीक है। She needs to reach a point 1.3 meter below the top of the pole, मतलब उसको उस पॉइंट तक जाना है। ये जो बी लिखा है ना, ये ये लिखा है कि इस, इस इलेक्ट्रिशियन को बेस से उस पोल की उस हाइट तक जाना है जो कि ए पॉइंट से 1.3 मीटर नीचे है। तो ये जो पॉइंट है ये बेसिकली 5 मीटर, तो मैं ऐसा बोल सकता हूं कि टोटल हाइट जो एडी है उसमें से आप सब्ट्रैक्ट कर दीजिए एबी को। अगर मैं एबी को सब्ट्रैक्ट कर दूंगा तो मेरे पास वो हाइट आ जाएगी जो बीडी है यहां पर, ये वो हाइट है जहां तक इस इलेक्ट्रिशियन को चढ़ के जाना है। दैट मीन्स यहां से लेके यहां तक की हाइट हमें नहीं पता। तो ये अगर पता करनी है तो पांच में से आप वन पॉइंट वन पॉइंट कितना बोला इन्होंने, चलिए देखिएगा, दो मिनट होल्ड करिए। चलिए यहां पे पांच मीटर, यहां पे मैं बोलूंगा कि इन्होंने पांच माइनस ए बी, ए बी की वैल्यू इन्होंने मुझे दी है 1.3 मीटर, तो 1.3 अगर मैं करूंगा तो बीडी की वैल्यू निकल के आ रही है, और बीडी की वैल्यू इस केस में हो जाएगी जीरो में से थ्री गया मतलब सात, चार में से एक गया मतलब तीन, मतलब 3.7 मीटर ये वाली हाइट तक उसको पोल पर जाना है। मतलब इस पोल की जो हाइट है जहां तक उसको जाना है वो हाइट सिर्फ हमारी निकल के आ रही है one point, sorry, three point seven metre. तो 3.7 मीटर ये निकल के आया यहां से यहां तक की हाइट, और यही हमें एक्चुअली अपने कैलकुलेशन में लेके चलनी है। तो 3.7 मीटर और ये जो ऊपर की हाइट दी थी ये हमें 1.3 मीटर दी थी, इसलिए ये टोटल पोल की हाइट 5 मीटर हो रही थी। चलिए ठीक है, आगे समझिएगा आगे क्या बोला है। इन्होंने बोला है what should be the length of the ladder that she should use which when inclined at an angle of 60 degree. अब आप ये बताइए कि इसको ये लैडर कितनी लेंथ की यूज करनी पड़ेगी अगर वो नीचे बेस से 60 डिग्री का एंगल बनाती है। अगर वो लैडर को इस तरीके से उस पोल के ऊपर टिकाए कि नीचे से बनने वाला जो एंगल है वो 60 डिग्री है, दैट मींस थीटा की वैल्यू भी तुम्हें दी है। तो तुम्हें गिवन क्या क्या है पहले मैं वो लिख लेता हूं। यहां पर मुझे गिवन है क्या, बी डी, तो मुझे एक्चुअली एडी पोल दिया था, तो pole of height 5 metre which is equals to AD दिया था। क्योंकि मुझे BD कैलकुलेट करना था तो therefore BD is equals to 5 minus 1.3 which is equals to 3.7 metre, ऐसे लिख सकता हूं मैं। तो मैंने BD की वैल्यू लिख दी, मैंने AD की वैल्यू लिख दी। अब आगे बात समझिएगा, अगर मैं ये बोर्ड यहां से क्लियर कर दूं तो ये चीज हमने क्लियर कर दी। गिवन में और क्या है हमें, तो हमें एंगल ऑफ एलिवेशन दिया है, तो एंगल ऑफ एलिवेशन बोलेंगे इसको, elevation which is equals to theta, और थीटा की वैल्यू इन्होंने 60 डिग्री दी है। चलिए अब इन्होंने मुझसे पूछा है कि इस लैडर की हाइट बताइए। लैडर की हाइट मतलब इन्होंने बीसी की वैल्यू पता है, पूछी है। अगर आप ध्यान से देखें तो जो राइट ट्रायंगल यहाँ बन रहा है, ये बीसी जो बन रहा है ये एक हाइपोटेन्यूज है। तो बीसी हमें कैलकुलेट करना है, तो हमें कैलकुलेट करना है हाइट ऑफ लैडर। ये यहां लिख देते हैं height of ladder which is equals to BC, और ये हमें टू फाइंड करना है, तो यहां पे हम लिख देते हैं टू फाइंड। चलिए बहुत आसान है, इसको भी देखिएगा कैसे सॉल्व करेंगे। तो ये लैडर बीसी हो गया। इसके बाद क्वेश्चन में और भी आगे कुछ बोला वो पहले रीड कर लेते हैं। What should be the length of the ladder, ठीक है, तो लेंथ ऑफ द लैडर हमें कैलकुलेट करना है। That she should use which when inclined at an angle of 60 degree to the horizontal would enable her to reach the required position. Also, एक चीज और पता करनी है, वो दूसरी चीज क्या पता करनी है, how far from the foot of the pole should she place the foot of the ladder. आप बताइए कि वो कितनी दूरी पे लैडर को प्लेस करे। दैट मीन्स आपको ये भी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस भी कैलकुलेट करना है, आपको डीसी भी कैलकुलेट करना है। तो एक तो आपको लेंथ ऑफ द लैडर को कैलकुलेट करना है, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ लेंथ ऑफ लैडर और एंगल ऑफ एलिवेशन मुझे दिया था। दूसरी चीज जो मुझे पता करनी थी वो मुझे पता करनी है डीसी, मतलब हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, तो वो हम बाद में निकालेंगे। चलो पहले यहाँ पे कैसे सॉल्व करें, तो ये राइट ट्रायंगल है, यहाँ पे 60 डिग्री का एंगल बन रहा है। अब यहाँ पे ये बीडी मुझे नोन है, तो बीडी की वैल्यू है 3.7 मीटर। अब देखिएगा, अगर मैं वही पंडित बद्री प्रसाद वाले चार्ट पे जाता हूं, ठीक है, जो हमने पीछे इंट्रोडक्शन में पढ़ा था, इंट्रोडक्शन ऑफ trigonometry 8 Chapter को आप वॉच करिएगा, ठीक है। वहां पे हमने एक चीज देखी थी कि पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। अगर मैं इस चार्ट को देखता हूं तो यहां पर अगर मुझे लैडर पता करना है, बीसी मतलब हॉरिजॉन्टल की बात हो रही है, तो हॉरिजॉन्टल और परपेंडिकुलर, तो हॉरिजॉन्टल और परपेंडिकुलर का ये वाला रेशियो बन रहा है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज या हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर। तो मैं यहाँ पे या तो साइन ले सकता हूं या कोसेक की वैल्यू ले सकता हूं। तो आपको ये चीज मैं समझा रहा हूं। तो साइन 60 डिग्री कैलकुलेट करना आसान है क्योंकि 60 डिग्री का एंगल है। तो यहाँ पे बात को समझना, क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि sine 60 degree is equals to perpendicular upon hypotenuse, और यहाँ पे जो परपेंडिकुलर है वो है आपका बीडी, तो बीडी अपॉन, मैं ऐसा बोल सकता हूं बीडी अपॉन बीसी, ये आपका हाइपोटेन्यूज है। तो जो यहाँ पे रेशियो निकल के आ रहा है वो क्या निकल के आ रहा है, वो आ रहा है sine 60 degree is equals to BD upon BC. Sine 60 degree की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, तो यहाँ पे मैं बोलूंगा root three by two. Sine 60 degree की value root three by two is equals to BD upon BC. तो बीडी क्या है 3.7, तो ये आ गया 3.7 अपॉन बीसी। और यहां से क्या मैं बीसी कैलकुलेट कर सकता हूं, तो कुल मिला के बीसी ये क्योंकि डिनोमिनेटर में है, ये न्यूमरेटर में आ जाएगा, और ये 2 3.7 के साथ जाके यहां मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो 3.7 point seven into two upon root three. Clear है ये चीज। इसको जब मैं सॉल्व करूंगा तो ये सॉल्व करने पे मेरी वैल्यू कितनी आ रही है, तो ये वैल्यू आ रही है 3.7 point सेवन इंटू टू, तो 3.7 point सेवन इंटू टू मतलब 2 इंटू सेवन is 14, और ये आ जाएगी 7.4 अपॉन रूट थ्री। और रूट थ्री की वैल्यू आप देखिए क्वेश्चन में दी हुई है, तो कभी भी अगर नहीं दी तो आपको डिनोमिनेटर में रूट थ्री नहीं छोड़ना, इसको रैशनलाइज जरूर कर देना, ये रूट थ्री ऊपर ले आना, तो आपको रैशनलाइजेशन आता है, नाइन्थ क्लास में आप लोगों ने सीखा है। 7.4 अपॉन रूट थ्री, रूट थ्री की वैल्यू मुझे 1.73 दी है, तो ये आ जाएगा 1.73। तो 7.4 अपॉन 1.73 और ये वैल्यू आपके सामने निकल के आएगी जब आप इसको सॉल्व करेंगे। तो चलिए सॉल्व कर लेते हैं। तो इसको सॉल्व कैसे करें, ये हो जाएगा 74 upon 173 multiplied with 10 and multiplied with 100। ऐसे मैं कर सकता हूं। नीचे के दो डेसिमल हटाए, ऊपर ले आए, ऊपर का एक डेसिमल हटाया, नीचे 10 लिख दिया। अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकल के आप लोगों के सामने आएगी। उस अप्रोक्सीमेट वैल्यू को भी हम कैलकुलेट कर लेते हैं। जीरो से जीरो काट दिया और 74 अपॉन 173 को अगर मैं देखूं तो ये आ जाएगा 740 अपॉन 740 अपॉन 173, ठीक है। और इसकी वैल्यू कितनी आएगी, तो इसको हमें रफ वर्क में करना है। एक काम करते हैं, इस ड्राइंग का अब हमें यूज नहीं है, ये ड्राइंग हम लोग रब कर देते हैं। ऊपर का ये भी जो मैंने पूरा एक्सप्लेन किया इसको भी हटा देते हैं। अब इस एरिया को मैं रफ वर्क बना लेता हूं दो मिनट के लिए, ठीक है। तो यहां पर हम ले लेते हैं एक अलग कलर का पेन और दो मिनट इसको सॉल्व कर लेते हैं। 740 को मुझे डिवाइड करना है 173 से, तो ये हो गया 173 से डिवाइड। तो 173 इंटू फोर कितना होता है, तो 4 इंटू थ्री इज ट्वेल्व, ट्वेल्व का two carry one, four into seven is twenty eight, twenty nine, nine और two, four one times four, five four six, six ninety two. तो मैं ऐसा कहूंगा कि ये 173 फोर टाइम्स जाएगा, तो यहाँ पे 692 आना चाहिए। ये आ गया 692, यहाँ बचा आपका 8, ये 13 में से 9 गए, बचा 4, और 48 अगर मैं पॉइंट लगाता हूं तो ये आता है सात, चार सौ अस्सी, ठीक है। 480 का मतलब 173 को अगर मैं 3 से मल्टीप्लाई करूं तो 3 into three nine, three into seven is twenty one, two, value बड़ी हो रही है तो 2 टाइम्स जाएगा। तो 173 को आप एक काम करिए 2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 2 into three six, two into seven is fourteen, और ये आ जाएगा 346। तो 346, तो मैं कहूंगा 4.2 अप्रोक्सीमेट वैल्यू यहां पे आपको मिलेगी। 4.2 इज एन अप्रॉक्स वैल्यू। आपको ऐसे ही स्कूल में सॉल्व करके आना है अगर स्कूल एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो ये आएगा 2 मार्क्स का, पहला पार्ट 2 मार्क्स का, सेकंड पार्ट 2 मार्क्स का। तो ये क्वेश्चन को मैं अपनी तरफ से बोलूंगा कि ये 4 मार्क्स का सवाल आपको स्कूल एग्जाम में देखने को एकदम मिल सकता है। तो चलिए रफ वर्क मैं यहां से हटा देता हूं और इसका सेकंड पार्ट अब मैं सॉल्व करता हूं। तो सेकंड पार्ट में मुझसे बेस पूछा था डीसी, तो उसके लिए मैं ले लेता हूं एक ब्लैंक शीट। ये मैं ले लेता हूं ब्लैंक शीट, यहाँ पे देखिएगा 2 मिनट होल्ड, चलिए ये ओके। और यहाँ पर हम आ जाते हैं ब्लैंक शीट पे। तो यहाँ पे हमें एक ट्रायंगल, राइट ट्रायंगल नोन था, जिसमें मुझे डीसी कैलकुलेट करना है, ठीक है। और यहाँ पे इसकी जो हाइट दी है वो 3.7 समथिंग दी है। ड्राइंग में आ जाते हैं तो हाइट हमें कितनी दी थी, हाइट हमें 5 में से 1.3 गया तो यहाँ पे 3.7 मीटर दिया था। तो 3.7 मीटर, तो 3.7 मीटर मुझे ये हाइट नोन है, मुझे डीसी नोन करना है और इसके साथ साथ मुझे ये बीसी मैं कैलकुलेट पीछे कर चुका हूं। तो डीसी कैलकुलेट करने के लिए मैं यहाँ पे अगेन एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो लगाऊंगा, क्योंकि यहाँ का एंगल मुझे फिक्स क्वेश्चन में दिया है 60 डिग्री। कैसे निकालूंगा इसको देखना, क्या मैं एक रेशियो बोल सकता हूं यहाँ पे जो कि रेशियो होगा आपका डीसी अपॉन बीडी, और अगर ये राइट ट्रायंगल है तो बेस कुल मिला के मैं बोलना चाह रहा हूं बेस मुझे फाइंड करना है, तो बेस अपॉन परपेंडिकुलर ये कहां रेशियो बनता है, तो आप देखेंगे कि ये रेशियो आपका बनता है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले में। इसको दो मिनट जल्दी से आप ऐसी जैसे मैं सॉल्व करवा रहा हूं आपको ट्रिक्स और टिप्स बता रहा हूं जल्दी सॉल्व करने की। तो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले बेस अपॉन परपेंडिकुलर का जो ये है ये हमें मिलता है sine cos tan cosec sec cot में। तो यहाँ पे कॉट 60 डिग्री पे हमें ये रेशियो देखने को मिलेगा बेस अपॉन परपेंडिकुलर, उल्टा हो जाता है, पलट जाता है। तो ये चीज आप लोगों को पिछले चैप्टर में सिखाई थी, इसलिए अब ज्यादा बेस में डिटेल में जाके मैं नहीं समझा रहा। तो कॉट 60 डिग्री की वैल्यू हो जाएगी बेस अपॉन परपेंडिकुलर, तो यहाँ पे आ जाएगा कॉट 60 डिग्री, क्लियर है। और डीसी अपॉन बीडी हमें फाइंड करना है, तो डीसी हमें क्योंकि नहीं पता, बीडी की वैल्यू हमें पता है 3.7 और यहाँ पे कॉट 60 डिग्री की वैल्यू हमें पता है 1 बाय रूट थ्री अगेन, तो 1 by root three cot 60 degree की वैल्यू सब्सटीट्यूट करूंगा तो ये हमें निकल के आएगा डीसी। तो डीसी कितना निकल के आएगा, ये आएगा 3.7 अपॉन रूट थ्री की वैल्यू है 1.73, जो कि सवाल में दी हुई है, जो कि यहाँ क्वेश्चन में दी हुई है, ये दी है 1.73। इस 1.73 को मैं यहां सब्सटीट्यूट कर दूंगा रूट थ्री की जगह पे, तो ये वैल्यू हमारे सामने निकल के आएगी three seven thirty seven upon one seventy three multiplied with ten and multiplied with hundred. ऐसे हम सॉल्व कर सकते हैं। नीचे का डेसिमल हटाया ऊपर 100, ऊपर का डेसिमल हटाया नीचे 10, जीरो से जीरो कटा और ये वैल्यू हो गई 370 अपॉन एक सौ तिहत्तर, वन सेवेंटी थ्री। इसको सॉल्व कर लीजिए, आपके सामने डीसी निकल के आ गया। सॉल्व कर लें जल्दी से, चलो इसको भी सॉल्व करते हैं। तो 370 को हमें डिवाइड करना है 173 से, 173 से, तो 173 टू टाइम्स होता है ये 346, तो सबसे छोटी वैल्यू यहाँ पे मेरे ख्याल से 346 ही आएगी, और यहाँ पे आएगा डिवाइड बाय 2, ये आएगा 4, और 6 में से 4 गए तो यहाँ बचा 2, 24, पॉइंट लगा दीजिए, ये आया 0, 240, एक सौ तिहत्तर टू थ्री फोर्टी सिक्स, तो 2.1 अप्रोक्सीमेट वैल्यू यहाँ पे हमें मिलेगी। तो यहाँ पे डीसी की वैल्यू आ जाएगी 2.1 मीटर। क्लियर है? मतलब उसको 2.1 मीटर की दूरी पे अपने लैडर को लगाना पड़ेगा, जब जाके उसकी हाइट जो है ये 3.7 जहां उसको पहुंचना है वो लैडर वहां तक टच कर पाएगा। तो ये प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस आपको पता होनी चाहिए कि कैसे सॉल्व करते हैं। और ये अप्रॉक्स वैल्यू आई है, ठीक है। तो छोटा मोटा डेसिमल के बाद 3 डिजिट तक की वैल्यू हो सकता है आप लोगों को कहीं पे देखने को मिल जाए, मैं सिर्फ सिंगल डिजिट तक निकाल के आपको दिखा रहा हूं। तो अप्रोक्सीमेटली 2.1 के आसपास की वैल्यू आनी चाहिए। क्लियर है यहां तक? तो इस क्वेश्चन को हमने सॉल्व किया, ये था सेकेंड पार्ट, और ये मेरे हिसाब से 4 मार्क्स का क्वेश्चन। तो एक ही एक्सरसाइज है जो आपके इस चैप्टर में है, इसलिए मैं कह रहा हूं चैप्टर छोटा है, वीडियो के साथ बने रहो। मैं कोशिश कर रहा हूं कि आपको क्वेश्चंस के अलग-अलग मार्क्स समझा पाऊं, ठीक है। तो यहां से भी बोर्ड को क्लियर कर लेते हैं। एग्जाम्पल 1 हो गया, एग्जाम्पल 2 हो गया, मूव करते हैं एग्जाम्पल 3 की तरफ। तो एग्जाम्पल 3 क्या है इसको भी देखिएगा। यहां पे ये बोल रहा है एन ऑब्जर्वर 1.5 मीटर टॉल, एक ऑब्जर्वर की हाइट आपको दी है, ऑब्जर्वर ये दिया है डीसी, डीसी एक ऑब्जर्वर है और इसकी हाइट आपको नोन है और वो नोन है 1.5 मीटर, ठीक है। अब ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ज्यादा मार्क्स में एकदम देखने को मिल सकता है। तो 1.5 मीटर टॉल इज 28.5 मीटर अवे, इसकी दूरी इस पोल से, ठीक है, तो ये वाले पोल से इसकी दूरी जो दी है हमें वो दी है 28.5 मीटर की। चलिए आगे समझना। The angle of the elevation of the top of the chimney from her height is 45 degree. जो एंगल ऑफ एलिवेशन दिया है वो हमेशा ये लाइन ऑफ साइट और हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ साइट से मिलके बनता है। तो ये बीच का जो एंगल दिया है ये मुझे 45 डिग्री दिया हुआ है। क्लियर? क्या 45 दिया है, क्या 28.5 दिया है, क्या 1.5 दिया है, ये आपको क्लियर हो गया सवाल में। अब आपको पता क्या करना है, तो what is the height of the chimney. आप हमें ये बताइए कि इस चिमनी की टोटल हाइट कितनी है। ये टोटल हाइट निकालनी है, मतलब आपको ए बी फाइंड करना है। तो यहां पे अगर मैं बोलूं कि मुझे क्या-क्या गिवन है, तो जल्दी से देखिएगा मुझे क्या गिवन है। मुझे C B distance from the chimney दिया है, तो ये लिख देते हैं हम डिस्टेंस फ्रॉम चिमनी, ये हमें दिया है। तो डिस्टेंस फ्रॉम चिमनी वो हमें दिया है 28.5 मीटर।
हाइट ऑफ ऑब्जर्वर हमें दिया है, तो हाइट ऑफ ऑब्जर्वर ये हमें दिया है, और ये हमें कितना दिया है, तो ये हमें दिया है 1.5 मीटर। इसी के सामने लिख देते हैं कि ये एक्चुअली यहाँ पे जब हम ट्रायंगल के रूप में देखेंगे तो वर्टेक्स के पॉइंट हमें मेंशन करने जरूरी है। ये सीबी हमें दिया है, ठीक है, और ये हमें दिया है DC, height of the observer. हमें एंगल ऑफ एलिवेशन दिया हुआ है क्वेश्चन में, हमें एंगल ऑफ एलिवेशन भी बोला है, तो एलिवेशन मतलब थीटा हमें नोन है, तो थीटा हमें इन्होंने दिया है 45 डिग्री। बहुत अच्छी बात, चलो ये भी 45 डिग्री आ गया। हमें क्या पता करना है, तो टू फाइंड, यहां पे हम लिख देते हैं टू फाइंड, यहां पे हमें पता करना है height of the chimney, height of chimney, और हाइट ऑफ चिमनी कितना होगा, तो ये है आपका ए पॉइंट से लेके बी पॉइंट तक की दूरी, तो ए बी हमें कैलकुलेट करके देना है। अब बात को समझना, क्योंकि पूरा ट्रायंगल यहां पे बन रहा है यहां तक, इस पॉइंट ई पॉइंट तक, अगर मैं इसको ई पॉइंट बोलूं तो ए ई डी ये ट्रायंगल फॉर्मेशन हो रहा है। ये जो ई लिखा है ये एक्चुअल में इस वर्टेक्स के लिए लिखा है, ये वर्टेक्स ई वर्टेक्स है और ये वर्टेक्स जो है ये बी वर्टेक्स है। तो हमारे सामने जो कंप्लीट ट्रायंगल बन रहा है वो बन रहा है ए डी ई। क्लियर है? एंगल ऑफ एलिवेशन 45 डिग्री और सीबी हमें गिवन है, इस कारण हम बोलेंगे क्योंकि सीबी पैरेलल होगी किसके, डीई के पैरेलल में होगी, डीई। अब डीई के पैरेलल में क्यों होगी, क्योंकि मैंने अभी थ्योरी में सिखाया कि भाई जहां से हम हाइट देखते हैं, तो जहां से अगर ये है मेरी एंगल लाइन ऑफ साइट, तो ये लाइन ऑफ साइट है और यहां से बनने वाला हॉरिजॉन्टल, तो ये मेरे हॉरिजॉन्टल के पैरेलल में होगा। इसका मतलब अगर ये 28.5 मीटर दिया है तो डीई की वैल्यू भी 28.5 मीटर होगी। मैं ऐसा बोल सकता हूं since since CB is equals to, अगर मैं यहां पे बोलूं कि since CB is equals to CB is equals to DE which is equals to 28.5 meter, ऐसा हम बोल रहे हैं। देयरफॉर, देयरफॉर जो हाइट निकल के आएगी चिमनी की वो AE निकल के हमारे सामने आएगी, तो हमें AE फाइंड करना है। अब देखो AE फाइंड कैसे करेंगे। अब मुझे क्या दिया है, मुझे DE अगर नोन है, मुझे बेस नोन है और मुझे हाइट नोन नहीं है, तो यहाँ पे हाइट अपॉन बेस वाला कोई रेशियो है क्या, तो वो हाइट अपॉन बेस वाला रेशियो हम सबसे पहले देखते हैं। देखना अगर मुझे यहाँ पे पता करना है हाइट, कौन सी हाइट, ये मैं बोल रहा हूं हाइट AE, तो AE height upon base, base हमें दिया है DE, तो बेस DE which is equals to, ऐसा रेशियो में कहां मिलेगा, तो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। अगर मैं ऐसे देखूं तो यहां पे height upon base, height upon base ये हमें मिल रहा है ये वाला रेशियो, मतलब sine cos tan cosec sec cot, मतलब सेक 45 डिग्री की वैल्यू, तो सेक 45 डिग्री ये हमारा निकल के आ जाएगा कितना, सेक 45 डिग्री की वैल्यू होती है वन, तो यहां पे हम कहेंगे सेक 45 डिग्री का ये रेशियो बन जाएगा। क्लियर है आपको, समझ आ रहा है कैसे सॉल्व करना है? अब देखिए यहाँ पे ये चीज हमने कर ली, अब एक ब्लैंक शीट ले लेते हैं, तो वहां पे हाइट अपॉन बेस मतलब एई अपॉन डीई लिख लेते हैं, तो AE upon DE is equals to sec of 45 degree, ठीक है। तो यही आ रहा है हमारा sec of 45 degree, sine cos tan cosec sec cot, ठीक है। तो सेक 45 डिग्री इसकी वैल्यू होती है वन और एई हमें पता है, एई क्या है, एई निकालना है, सॉरी हमें पता है डीई, तो 28.5, तो ये हो जाएगा 28.5 इज इक्वल्स टू वन और एई हमें क्योंकि फाइंड करना है तो एई की वैल्यू आपके सामने है, ये है वन मल्टीप्लाइड विद 28.5 जो कि निकल के आएगा अगेन 28.5 मीटर। ये निकल के आया है वो वाली हाइट जो कि ट्रायंगल के अंदर दी थी, ये आपका ट्रायंगल था, ठीक है। तो ट्रायंगल की ये वाली हाइट निकल के आई है हमारे सामने। कौन सी वाली हाइट है ये, ए से लेके ई तक, हमें ए से लेके बी तक बताना है। तो ए ई हमारे सामने आ गया है और हमें ये पॉइंट एक्चुअली बी पॉइंट को भी कंसिडर करना है, ठीक है। तो ये टोटल हाइट बताने के लिए therefore, therefore A B is equals to A E plus E B, और ए ई की वैल्यू है 28.5 प्लस ई बी की वैल्यू कितनी होगी, तो ये ई बी एक्चुअली क्या था, ये ई बी ऑब्जर्वर यहां पे खड़ा था, तो ऑब्जर्वर की हाइट है ये, ठीक है। और ऑब्जर्वर की हाइट हमें कितनी दी थी, तो ये हमें दी थी 1.5 मीटर, मतलब डीसी, तो हमें ये डीसी दिया था 1.5 मीटर, ये 1.5 मीटर यहां पे भी आ जाएगा, तो ये हो गया 1.5 मीटर और ऊपर वाला एई है 28.5, तो 28.5 मीटर ये हाइट आई है। तो इन दोनों को जब मैं ऐड करूंगा तो ये वैल्यू मेरे सामने आ जाएगी 30 मीटर। इसका मतलब चिमनी की हाइट ए बी निकल के आ गई और यही मेरा जवाब है।
A B is equals to 30 metre. ये टोटल हाइट हमारे यहाँ पे निकल के हमें दिख रही है। क्लियर है? तो ज्यादा मार्क्स में ये एकदम क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, 4 मार्क्स या 5 मार्क्स में। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, टीचर की मनपसंद एकदम हो सकता है। तो इस प्रकार से हमने ये भी सॉल्व कर लिया। बोर्ड करते हैं क्लियर, पीछे आते हैं अपने सवाल पे। तो एग्जाम्पल 3 भी हमारे सामने हो गया। दो क्वेश्चन चार चार मार्क्स पांच पांच मार्क्स में मैंने दिखाया। एक क्वेश्चन एग्जाम्पल 1 जो था वो 2 मार्क्स का एकदम आ सकता है। ठीक है, आगे चलते हैं। तो एक एग्जाम्पल 4 है आपके सामने। इस एग्जाम्पल को पढ़ना, क्या बोला है, फ्रॉम अ पॉइंट पी, ठीक है, ऑन द ग्राउंड। तो फ्रॉम द पॉइंट पी, अगर आप देखें यहाँ पे ड्राइंग दी है, इस पॉइंट पी से on the ground the angle of elevation of top of a 10 metre tall building is 30 degree. एक बिल्डिंग के सामने जो कि 10 मीटर की है, तो ये बिल्डिंग जो मतलब आपको ए बी दिया है यहां से यहां तक, ये समझ आ रहा है आपको, ये बिल्डिंग की हाइट दी है और बिल्डिंग के ऊपर एक फ्लैग लगा हुआ है, तो बिल्डिंग की हाइट आपको दी है 10 मीटर और यहां तक एंगल ऑफ एलिवेशन 30 डिग्री बन रहा था। तो ये आपका एक ट्रायंगल बन के हमारे सामने है। चलिए ठीक है, अब ये बोल रहा है आगे उसके कि a flag is hoisted at the top of the building and the angle of elevation of the top of the flag. अगर मैं इस फ्लैग के टॉप पे देखूंगा, ठीक है, तो जो एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है उस पॉइंट से, मतलब एकदम ग्राउंड पे वो पॉइंट है, तो एंगल ऑफ एलिवेशन उस समय 45 डिग्री का बन रहा है। ये 45 डिग्री आपको दिया है, क्लियर है। चलिए 45 डिग्री एंगल ऑफ एलिवेशन जब मैं फ्लैग का टॉप देखता हूं और angle of elevation top of the building वो बन रहा है 30 डिग्री का, ठीक है। आगे क्या बोला है, The angle of elevation of the top of the flagstaff from P is 45 degree. Find the length of the flagstaff at the distance of the building from the point P. आप बताइए P से A तक की दूरी, तो आपको PA भी कैलकुलेट करना है और आपको DB भी कैलकुलेट करना है। तो DB आपको कैलकुलेट करना है, आपके पास में BE, BA है। क्लियर है ये चीज। तो इस तरीके से हमें ये कैलकुलेशन करना है। इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे वो भी देख लीजिएगा। मैं करता हूं बोर्ड क्लियर और आपको समझाता हूं कैसे सॉल्व करना है। तो आपको रूट थ्री की वैल्यू भी दी हुई है, इसका भी यूज हम लोग करते हैं। तो यहां पे लिखिएगा सॉल्यूशन और इसके आगे समझिएगा कैसे सॉल्व करना है। तो ये लिख दिया मैंने सॉल्यूशन। आगे देखो गिवन में क्या लिखेंगे, तो गिवन में हम लिख देते हैं जो हमें गिवन है, point P on the ground, angle of elevation of top of 10 metre tall building. तो बिल्डिंग की हाइट हमें दी है, तो हमें दी है height of building, height of building.
ठीक है, तो हाइट ऑफ बिल्डिंग हमें कितनी दी है, ये दी है 10 मीटर, 10 मीटर, जो कि ड्राइंग में देखने के बाद अगर आप ध्यान से देखें तो बी ए ये हमें दिखा रहा है, तो बी ए बेसिकली ये हमें 10 मीटर दिखा रहा है यहाँ पे। चलिए, और यहाँ पे जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो 30 डिग्री है, तो एंगल ऑफ एलिवेशन आपको थीटा दिया है और वो दिया है 30 डिग्री का। अब flag is hoisted at the top of the building and the angle of elevation of the top of the flag staff from P is 45 degree. तो एक आपको थीटा 1 दिया है ऐसा बोल लो, और एक आपको एंगल ऑफ एलिवेशन थीटा 2 भी दिया है। तो एंगल ऑफ एलिवेशन यहाँ पे मुझे एक और दिया है जो कि थीटा 2 दिया है, तो यहाँ पे वो हमें दिया है 45 डिग्री का। तो यहाँ पे अब क्योंकि दो एंगल दिए हैं तो दो राइट ट्रायंगल आपको बनते हुए दिख रहे हैं। अगर आप यहाँ पे देखें, मैं इस तरीके से ड्राइंग बना देता हूँ कि एक तो मुझे ये दिया है और दूसरा मुझे ये दिया है। तो यहाँ पे जो दो ट्रायंगल मैं बोलना चाहता हूँ वो दो ट्रायंगल कौन से हैं, नहीं ये ऐसा नहीं दिया है, दो मिनट, ये हमें कैसा दिया है, ये एक तो बिल्डिंग का एलिवेशन दिया है जो कि इस पॉइंट से है, ठीक है, और उसके बाद मुझे इन्होंने इसी के ऊपर थोड़ा सा और पार्ट गया है जो कि फ्लैग का पार्ट है, और इसी पॉइंट पी से ये हमें इसका एलिवेशन दिया हुआ है। तो एक हमें यहाँ पे दिया है थीटा वन, ये हमें दिया है थीटा वन और ये हमें दिया है थीटा टू, ऐसे मैं बोल सकता हूँ। यहाँ पे पॉइंट पी दिया है और हमें यहाँ पे पॉइंट ए दिया है, ये पॉइंट बी दिया है और ये पॉइंट डी दिया है। तो देखो थोड़ा सा जो उन्होंने आ, पिक्चर के थ्रू दिया है उसको मैंने सबसे पहले ट्रायंगल में कन्वर्ट करके आपको यहाँ पे दिखाया है। आपको भी स्कूल में ऐसे ही ड्राइंग बना के आना है। तो ये आपका ड्राइंग है, इसको देख के हम, हम चीजें बनाएंगे। तो यहाँ पे हमें दो ट्रायंगल मिल रहे हैं, एक हमें मिल रहा है, दो राइट ट्रायंगल मिल रहे हैं। तो एक हमें मिल रहा है ए बी पी, ठीक है, ए बी पी, और एक हमें मिल रहा है ए डी पी। तो दो राइट ट्रायंगल मिल रहे हैं। तो we, we have, we have two right triangles, two right triangles, triangle A B P comma triangle, A D P. Clear है? ये दो ट्रायंगल हमें दिए हैं, दो राइट ट्रायंगल दिए हैं और दो एलिवेशन दिए हैं, ठीक है। इसके बाद हमें पता क्या करना था, तो यहाँ पे हमें बोला है find the length of the flag staff. तो find the length of the flag staff and the distance of the building from the point P. तो हमें दो चीजें निकालनी है, टू फाइंड यहाँ पे लिख देते हैं। टू फाइंड में हमें इन्होंने दो चीजें फाइंड करने को बोले हैं। पहला पॉइंट जो हमें बोला है वो बोला है लेंथ ऑफ फ्लैग स्टाफ। तो लेंथ ऑफ फ्लैग स्टाफ, इसका मतलब इन्होंने हमें फाइंड करने को बोला है डीबी, ठीक है। और दूसरा पॉइंट जो इन्होंने हमें फाइंड करने को बोला है, टू फाइंड सेकेंड चीज जो इन्होंने बोली है वो इन्होंने बोला है and the distance of the building from the point P. तो distance of building, distance of building, इसका मतलब इन्होंने हमें फाइंड करने को बोला है पी ए। क्लियर है? ब्लैंक शीट ले लेते हैं, ब्लैंक शीट पे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। चलिए ब्लैंक शीट ले ली। अब ब्लैंक शीट पे जो हमें सवाल सॉल्व करना है, दोबारा यहाँ पे एक ड्राइंग बना लेते हैं। तो ये हमें दिया है, ठीक है, और एक हमें यहाँ से ऐसे दिया है। तो ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट तो हमें पी बोला है, ठीक है। तो यहाँ पे डी बोला है, यहाँ पे इन्होंने हमें बोला है डी के बाद बी और ए, तो यहाँ पे ये आ जाएगा पॉइंट बी और ये आ जाएगा पॉइंट ए। चलिए सॉल्व करना चालू करें। तो सबसे पहले तो हम ये वाला ट्रायंगल लेते हैं जहां पे हमें थीटा वन दिया है। तो थीटा वन के केस में आप लोग देखेंगे बिल्डिंग की हाइट हमें नोन है और हमें पी ए डिस्टेंस यहां से मिल सकता है। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि परपेंडिकुलर अपॉन बेस वाला रेशियो, परपेंडिकुलर बोले तो B A upon B A upon या ए बी, ए बी अगर मैं इसको बोलूं, दो मिनट होल्ड करिए। चलिए यहां पे अगर मैं बोलूं कि एक रेशियो मुझे मिलेगा A B upon A P वाला, ठीक है, और A B upon A P अगर मैं देखूं तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस है, तो इसको यहां पे लिख देते हैं पी अपॉन बी। और पी अपॉन बी हमें देखने को कहां मिलता है, तो ये है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है। तो यहां पे हमें देखने को मिलेगा पी अपॉन बी वाला रेशियो टेन में। क्लियर है? तो टेन वाला ये रेशियो, तो हम यहां बोल सकते हैं therefore in triangle, in triangle A B P, A B P triangle के अंदर हम बोलेंगे tan of tan theta one, tan theta one is equals to A B upon A P. और tan थीटा वन की वैल्यू, थीटा वन हमें कितना दिया था, तो थीटा वन इन्होंने हमें दिया थर्टी डिग्री, मतलब टेन थर्टी डिग्री। तो tan thirty degree is equals to A B की वैल्यू, ये हमें दस मीटर लॉन्ग बिल्डिंग की लेंथ पता है, तो ए बी हमें नोन है, ये दस मीटर हमें दिया है ए बी, तो ये दस मीटर अपॉन ए पी, यहां से हमें बेस निकलता हुआ मिल जाएगा। तो distance from the point P to the building ये हमें यहीं पे मिल रहा है। क्या टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू है वन अपॉन रूट थ्री, तो ये आ गया one upon root three which is equals to ten upon A P, और ये हम जब सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा A P is equals to ten multiplied with root three, ठीक है। और ten multiplied with root three ये हमारा जो यूनिट आएगा, ये हमारा यूनिट आएगा मीटर्स में, तो हम यहाँ पे लिखेंगे मीटर। क्लियर है? क्योंकि क्वेश्चन में हमें रूट थ्री की वैल्यू नोन है, रूट थ्री की वैल्यू इन्होंने 1.73 दिया हुआ है, ये दिया है 1.732, तीन डिजिट तक दिया है, तो हम तीनों डिजिट को लेके यहाँ पे जब सब्सटीट्यूट करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा therefore AP is equals to, AP is equals to 10 multiplied with 1.732 और ये वैल्यू हमारी बन जाएगी 17.32 मीटर। ये क्या आ गया? AP, the distance of point P, लिख देता हूं यहां पे distance of building from point P, clear है, इज कितना 17.32 मीटर। इस तरीके से हमने ये फर्स्ट पार्ट सॉल्व कर लिया। तो ये आपका फर्स्ट पार्ट सॉल्व हो गया। अब हम मूव करते हैं सेकंड पार्ट की तरफ, और सेकंड पार्ट में आप देखेंगे कि हमें फ्लैग पता करना है, मतलब डीबी पता करना है। तो डीबी पता करने के लिए एडी, टोटल लेंथ एडी, तो हम ऐसा बोलेंगे इन ट्रायंगल एडीपी, एडीपी ट्रायंगल के अंदर अगर आप देखें तो हमारे पास एडी लेंथ में से हमें क्योंकि डीबी पता करना है, तो एडी कैसे बना है देखना, एडी कैसे बना है, ये बना है DB plus DB plus BA, और क्योंकि हमें बीए नोन है और डीबी को हम यहाँ पे बोल देते हैं कि इस ट्रायंगल में let, let DB is equals to X metre. अगर मैं डीबी को एक्स मीटर मान लूंगा, अगर डीबी को मैं एक्स मीटर मान लूंगा तो ये हमारा हो जाएगा 10 प्लस एक्स, कोई डाउट नहीं भाई, ये 10 और ये एक्स, तो 10 प्लस एक्स ये एडी की वैल्यू हो गई। अब 10 प्लस एक्स मीटर एडी की वैल्यू, अब हमें तो देना है सिर्फ डीबी, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, मतलब हमें वो जो एक्स फाइंड करना है तो हम अगेन एक रेशियो बनाते हैं, और रेशियो यहाँ पे भी जो हमें बनता हुआ मिलेगा अगर आप देखें तो ये परपेंडिकुलर अपॉन बेस, बेस आपको नोन हो गया, तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि tan 45 डिग्री, tan 45 डिग्री में क्यों बोल रहा हूं, tan थीटा 2 की वैल्यू बोल रहा हूं, तो tan theta 2, थीटा 2 इन्होंने दिया है ये, तो ये है थीटा 2, तो मैं यहां पे बोल देता हूं tan theta 2 is equals to D A perpendicular upon base, base हमें दिया है पी ए या ए पी, ठीक है, तो डी ए अपॉन पी ए अगर मैं करूंगा तो ये हमारा आ जाएगा टेन थर्टी टू, टेन मतलब 45 degree which is equals to D A की वैल्यू हमें पता है 10 प्लस एक्स है, तो ये 10 प्लस एक्स अपॉन पी ए की वैल्यू, तो पी ए, पी ए हमारा कितना था, पी ए था हमारा 17.32, तो ये आ गया 17.32।
कोई डाउट नहीं। और tan 45 डिग्री की वैल्यू होती है रूट थ्री, तो यहाँ पे मैं सब्सटीट्यूट कर देता हूँ tan 45 डिग्री है ना, तो tan 45 डिग्री ये नहीं, tan 45 डिग्री होता है वन, तो ये one is equals to ten plus x upon 17.32, ये यहाँ पे ऐसे आ गया। और फिर ये 17.32 वन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ये आ जाएगा 17.32 is equals to ten plus x. अब क्योंकि मुझे x निकालना है तो ये हो जाएगा 17.32 माइनस टेन और ये वैल्यू हमारी निकल के आ जाएगी 7.32 मीटर। तो जो फ्लैग लगा हुआ है, बेसिकली जो डीबी है वो एक फ्लैग की लेंथ है जो हमें क्वेश्चन में बोला था, जो x निकल के आया। तो यहाँ पे हम फाइनली क्या बोल देंगे कि therefore, therefore height of flag, height of flag is equals to x और x की वैल्यू हमारी आई है 7.32 मीटर। इतना आसान है क्वेश्चन सॉल्व करना। तो ये हमने एक क्वेश्चन और सॉल्व किया, ज्यादा मार्क्स में एकदम आ सकता है, ज्यादा मार्क्स बोले तो चार से पांच मार्क्स का क्वेश्चन एकदम बन सकता है और ये आपको समझ आना चाहिए। क्लियर है? चलिए बोर्ड कर लेते हैं क्लियर यहां से, और पीछे से भी स्पेस बना लेते हैं। तो आपको इस सवाल में डिस्टेंस बोला था जो हमने निकाल लिया पीए, और आपको बोला था फ्लैग स्टाफ की हाइट डीबी, ये दोनों चीजें हमने कैलकुलेट करके आपको बता दी है। एग्जाम्पल फोर एनसीईआरटी बुक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सारे एग्जाम्पल्स मैं कहूंगा इस चैप्टर से सब इंपॉर्टेंट है, कैसे सॉल्व करना है मैं वो चीज समझा रहा हूं। एग्जाम्पल फाइव भी देखिएगा, इसी के आगे एक एग्जाम्पल फाइव भी मैंने लिया है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है ये भी। क्या बोल रहा है, the shadow of a tower standing on a level ground. जो शेडो है किसकी, टॉवर की। तो टॉवर के स्टैंड, जो शेडो है, शेडो का मतलब परछाई की बात हो रही है, तो the shadow of a tower standing on a level ground is found to be 40 metre longer, वो 40 मीटर ज्यादा पाई गई। तो ये ड्राइंग ऑलरेडी बना है, लेकिन हो सकता है इस क्वेश्चन में जब स्कूल में आए तो ड्राइंग ना मिले, ठीक है। तो आप यहां पे ध्यान दीजिएगा, ये बोल रहा है कि टॉवर ए बी है, ठीक है, इसकी परछाई 40 मीटर ज्यादा मिली तुम्हें, तो 40 मीटर ज्यादा मिली, longer when the sun's altitude is 30 degree. जब सन का ऑल्टीट्यूड 30 डिग्री होता है, ठीक है, तो सन का ऑल्टीट्यूड 30 डिग्री जब नीचे से देखा जाएगा तो 30 डिग्री का एंगल ऑफ एलिवेशन दिया है, ठीक है। Then when it was 60 degree, तो 60 डिग्री पे देखने के बाद जो शेडो बन रही थी उससे 40 मीटर ज्यादा मिली। तो ये सीबी आपको क्योंकि नोन नहीं है, इसको एक्स ले लो, सीबी आपको नोन नहीं है, ये एक्स हो जाएगा यहाँ पर। तो आपको बताना है find the height of the tower, tower की हाइट कितनी है। तो अगेन यहाँ पे दो राइट ट्रायंगल आपको बनते हुए दिख रहे हैं, एक आपको दिख रहा है ट्रायंगल ए बी डी, तो एक ट्रायंगल दिख रहा है आपको राइट ट्रायंगल ए बी सी, मैं ऐसा बोल लूंगा ए बी सी, और दूसरा ट्रायंगल दिख रहा है आपको ए बी डी।
तो ये हो गया ए बी डी, क्लियर है। और इसके अंदर एंगल ऑफ एलिवेशन आपको दिया है, तो एक दिया है आपको angle of elevation, angle of elevation theta one हम बोल देते हैं। तो angle of elevation theta one is equals to sixty degree. और एक मुझे दिया है यहां पर एंगल ऑफ एलिवेशन जो कि मुझे इन्होंने दिया है थर्टी डिग्री का, तो थीटा टू इन्होंने मुझे दिया है थर्टी डिग्री का। और मुझे जो बेस दिया है डीबी, तो डीबी बेसिकली यहां पर है डीसी प्लस सीबी, और डीसी की वैल्यू दी है चालीस प्लस सीबी की वैल्यू दी है x। In triangle A B D, अगर मैं जब ए बी डी लूंगा ना तब ये होगा फोर्टी प्लस एक्स, लेकिन जब मैं सिक्सटी डिग्री एलिवेशन के साथ लूंगा तब बेस होगा सिर्फ एक्स। तो पहले मैं ले रहा हूं यहां पे डीबी की, ये तो बेस हो गया फोर्टी प्लस एक्स, ठीक है, ये हमें समझ आ गया। अब आप समझिएगा कि हमें जो पता करना है, हमें बेसिकली हाइट ए बी ही पता करना है और कुछ नहीं पता करना। तो यहाँ पे दो रेशियो मुझे मिल रहे हैं, एक रेशियो तो मुझे मिल रहा है परपेंडिकुलर, क्योंकि मुझे ए बी निकालना है तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस अगर मैं करता हूं तो देखिएगा A B, A B upon A B upon C B जब मैं करूंगा तो ये हमें रेशियो मिलेगा कौन सा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, और परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है टेन का। अब टेन थीटा वन के साथ मैं लूंगा तो टेन थीटा वन ये वैल्यू निकल के आएगी, और टेन थीटा वन जब मैं सब्सटीट्यूट करूंगा तो ये हमारा आ जाएगा टेन सिक्सटी डिग्री। तो टेन सिक्सटी डिग्री क्योंकि वैल्यू वन, तो tan sixty degree is equals to A B upon C B मतलब परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो मैं ए बी ऐसे का ऐसे लिखे रहने देता हूं और नीचे मैं एक्स लिख दूंगा। क्लियर है ये चीज? तो जब ऐसे सॉल्व करूंगा तो टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू हो जाएगी one which is equals to A B upon X. A B है आपकी हाइट, क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं कि ए बी को मैं क्यों ना यहां पे एच लिख दूं, तो एच अगर मैं लिख देता हूं तो ये हमारा आ जाएगा, नहीं अब यहाँ पे टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू वन नहीं है, टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू यहाँ पे रूट थ्री है, सॉरी, तो ये हो जाएगा root three is equals to H upon X, और एच की वैल्यू यहाँ पे मुझे मिल जाएगी root three multiplied with X, तो एक्स रूट थ्री ये वैल्यू आएगी मीटर। ये हमारी हाइट आ गई है जो हमें पता करनी थी ए बी। लेकिन क्योंकि एक्स फाइंड करना है तो एक्स निकल सकता है नेक्स्ट ट्राइंगल से जो कि है A B D. A B D हम यहां पे सब्सटीट्यूट करते हैं तो देखना टेन थीटा टू के साथ ये रेशियो आपका बनेगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस, और बेस इस केस में आएगा डीबी। तो ये हमने लिया है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, जो कि हमने ट्राइंगल लिया है किसमें, तो ये है in triangle, in triangle A B D के अंदर। क्लियर है? तो इन ट्राइंगल ए बी डी में टेन थर्टी टू की, टेन थीटा टू की वैल्यू ये आएगी, तो ये आ जाएगा हमारा tan theta Tan theta degree is equals to tan thirty, theta two क्या है? थर्टी डिग्री, तो tan thirty degree is equals to perpendicular. अब परपेंडिकुलर मतलब एच आया है, तो एच अपॉन बी, बेस मतलब डीबी, तो डीबी टोटल कितना था वो आपने यहां लिखा था 40 प्लस एक्स, तो ये आ जाएगा 40 प्लस एक्स। और tan 30 डिग्री की वैल्यू होती है वन बाय रूट थ्री, तो ये हो जाएगा one by root three which is equals to H की वैल्यू है एक्स रूट थ्री, तो ये हो जाएगा x root three upon forty plus x. देखो कितना आसान क्वेश्चन था और ज्यादा मार्क्स में देखने को मिल सकता है। एक्स अब आपका फाइंड हो जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन के लिए तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने के बाद 40 प्लस एक्स वन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ये आ जाएगा 40 plus x which is equals to ये root three x root three के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ये आ जाएगा थ्री एक्स। आपको समझ आ रहा है, root three multiplied with root three होता है थ्री, तो थ्री एक्स, और ये एक्स जब इधर जाएगा तो 40 की वैल्यू हो जाएगी थ्री एक्स माइनस एक्स मतलब टू एक्स, और एक्स की वैल्यू यहां पर आ रही है ट्वेंटी मीटर। कुल मिला के x हमारा फाइंड हो गया, x आया है 20। तो यहां पे जब मैं आंसर लिखूंगा तब चीज को क्लियर लिखता हूं यूनिट्स के साथ। x क्या था, ए बी था, तो x नहीं सॉरी x क्या आ गया, ये c से b की दूरी आई है। अरे अभी आंसर नहीं आया भाई, रुको, क्या आया है, CB is equals to twenty आया है, तो CB जो डिस्टेंस है तो ये हमारा x निकल के आया है, ठीक है। अब अगर x निकल के आया तो मुझे तो हाइट निकालनी थी, हाइट थी आपकी x इंटू रूट थ्री, तो x इंटू रूट थ्री का मतलब है h निकल के आएगा, therefore height of tower, tower दिया था तो height of tower is equals to x root three, x root three और x की वैल्यू है ट्वेंटी रूट थ्री, तो ये आएगा ट्वेंटी रूट थ्री मीटर। यहाँ तो आंसर ऐसे ही छोड़ दो, या अगर क्वेश्चन में रूट थ्री की वैल्यू दी हो तो आपको सॉल्व भी करके आना है। तो कब सॉल्व करना है कब नहीं करना है, कब सर आंसर ऐसे ही छोड़ दे, तो वो डिपेंड करता है आपको क्वेश्चन में रूट थ्री की वैल्यू, रूट टू की वैल्यू, ये सब वैल्यूज दी है या नहीं दी। अगर दी है तो वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है, अगर नहीं दी तो आंसर ऐसे ही छोड़ देंगे, चलेगा। क्लियर है ये चीज। तो यहाँ पे हाइट ऑफ द टॉवर आ गया ट्वेंटी रूट थ्री मीटर, जो कि आपका जवाब है। बहुत अच्छा क्वेश्चन, ज्यादा मार्क्स में एकदम देखने को मिल सकता है। तो एग्जाम्पल फाइव भी हमने सॉल्व किया। एक और एग्जाम्पल लेता हूं इसी बुक का, तो वो है एग्जाम्पल सिक्स। इसको भी समझते हैं ये सवाल क्या है, बहुत प्यारा सवाल है ये भी। द एंगल्स ऑफ डिप्रेशन. अच्छा ये जो मैं एग्जाम्पल्स ले रहा हूं ना, एकदम स्कूल एग्जाम्स में देखने को मिल सकते हैं। एक्सरसाइज दी है, एक सिंगल एक्सरसाइज है, ज्यादा क्वेश्चंस हैं तो आप उनको सॉल्व करिएगा एकदम, ठीक है। तो मैं आपको सिर्फ ये समझा रहा हूं कि क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं। तो ये सब डिफरेंट वेराइटी एग्जाम्पल्स के थ्रू कवर हो रही है, तो हम वन शॉट में वो कवर कर रहे हैं। क्लियर है? चलिए क्या दिया है, the angle of depression of the top and the bottom of eight metre tall building. आपके सामने एक बिल्डिंग है जो कि बेसिकली आठ मीटर की है, ठीक है। इसका जब मैं एंगल ऑफ डिप्रेशन देखूंगा तो एंगल ऑफ डिप्रेशन मतलब आप यहां से नीचे की तरफ देख रहे हैं, तो सॉरी ये गलती है, दो मिनट रुकना। जो हमें यहां पे दिया है the top and the bottom of a building, तो ये बेसिकली बीए बिल्डिंग की बात कर रहे हैं। एक बिल्डिंग है आपके सामने बीए, तो the angle of depression of the top and the bottom of 8 metre tall building, ये 8 मीटर की टॉल बिल्डिंग ये दी है। एंगल ऑफ डिप्रेशन इसके टॉप को जब देखूंगा और इसके जब बॉटम को देखूंगा, ये हमें बोला है। तो एंगल ऑफ डिप्रेशन का क्वेश्चन अब आपके सामने है, अगेन ज्यादा मार्क्स में देखने को मिल सकता है। तो 8 मीटर टॉल बिल्डिंग है, एंगल ऑफ डिप्रेशन आपको टॉप एंड बॉटम का दिया है 30 डिग्री एंड 45 डिग्री रिस्पेक्टिवली। मतलब एंगल ऑफ डिप्रेशन जब टॉप में देखूंगा तब 30 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो थीटा 1 आपको दिया है 30 डिग्री। और जब मैं नीचे बॉटम देखूंगा तो बॉटम ये आपको दिया है जो कि आपको थीटा 2 दिया है। क्लियर है? थीटा 2 आपको दिया है 45 डिग्री, तो थीटा 1 और थीटा 2 की वैल्यू आपके सामने, थीटा 1 आपको दिया है 30 डिग्री का और थीटा 2 आपको दिया है कितना डिग्री का, 45 डिग्री का। क्लियर है ये चीज? अब इस क्वेश्चंस को सर कैसे सॉल्व करते हैं, तो find the height of the multi storied building and the distance between the two buildings. आप इस बिल्डिंग की हाइट बताइए क्या होगी, मल्टी स्टोरीड बोले तो ये है बड़ी बिल्डिंग, ठीक है। इस बिल्डिंग की हाइट और इन दोनों बिल्डिंग्स के बीच का डिस्टेंस बताइए। तो बहुत प्यारा क्वेश्चन है, इसको समझना कैसे सॉल्व करते हैं, तो यहां आ जाते हैं और लिखते हैं सॉल्यूशन। देखिएगा यहां पे गिवन लिखना भी जरूरी है, तो गिवन भी हम लिखेंगे। गिवन में हमें इन्होंने बोला है angles of depression of the top and the bottom. अब देखो एंगल ऑफ डिप्रेशन के जब भी क्वेश्चंस आते हैं ना, तो यहाँ पे पैरेलल लाइन का कंसेप्ट जो यूज करना, जो तुमने एट्थ क्लास में पढ़ा है कि भाई जब भी कोई दो पैरेलल लाइंस होती हैं उसको जब भी कोई लाइन काटती है तो उसको ट्रांसवर्सल बोलते हैं। और यहाँ पे आप लोगों को पता है कि जो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल होते हैं वो इक्वल होते हैं। अब बात को समझना मैं ऐसा क्यों सिखा रहा हूं, उसका रीजन ये है कि कि जब आपने रेशियोज पढ़ा था पिछले क्लास में, मतलब आपने जब पिछले चैप्टर में रेशियोज पढ़ा था तो उसमें जो भी रेशियो आपने पढ़ा है वो राइट ट्रायंगल जो भी बन रहा है, अगर ये राइट ट्रायंगल बन रहा है तो इस राइट ट्रायंगल में एंगल जो है वो हमेशा 90 डिग्री के सामने थीटा अपन लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे थीटा ऊपर बने हैं, ऊपर बने हैं तो उन थीटास को नीचे लाना जरूरी है। कैसे लाएंगे उस चीज पे ध्यान देना। देखो इसमें क्या होगा कि अगर आप दो ट्रायंगल्स को ध्यान से देखें तो दो ट्रायंगल्स, एक तो आपको मिल रहे हैं पी डी बी, मैं बोल रहा हूं यहां पे ट्रायंगल पी D B, और एक ट्रायंगल आपको दिख रहा है P C A, triangle P C A. तो यहाँ पे ये दो ट्रायंगल्स पे अपनी नजर जरूर बना के रखना। यहाँ पे ये जो ट्रायंगल है ना, ये ट्रायंगल, यहाँ वाला एंगल हमें नोन होना चाहिए, और ये एंगल आपको तभी नोन होगा जब ये पैरेलल लाइन और ये पैरेलल लाइन के बीच में हम ए बी को, सॉरी बी पी को, पी बी को जब हम ट्रांसवर्सल मानेंगे। तो अगर मैं पी बी को ट्रांसवर्सल मान लेता हूं तो ये एंगल जो 30 डिग्री का बन रहा है, ये 30 डिग्री का एंगल यहां बनेगा। Alternate interior angles are equal, ये हमें यहां गिवन में लिखना है। क्लियर है? तो यही चीज मैं यहां लिखने जा रहा हूं, देखिएगा कैसे लिखेंगे। गिवन में हमें यहां पे बोला गया है कि एंगल ऑफ डिप्रेशन, तो angle of, angle of depression हमें दिया, ठीक है। तो एंगल ऑफ डिप्रेशन जो कि हमें, हमने थीटा वन लिया था, वो हमें क्योंकि 30 डिग्री दिया था, तो सबसे पहले मैं इस चीज को थीटा वन को यहां लेकर आऊंगा, ठीक है। एंगल पीबीडी मैं निकालूंगा, तो एंगल पीबीडी, तो यहां पे देखना, सिंस, सिंस मैं डायरेक्टली लिख रहा हूं, since angle QPB, QPB is equals to angle DBP, DBP which is equals to theta 1 which is equals to 30 degree. तो in triangle, in triangle PDB, PDB इस ट्रायंगल के अंदर ये जो है ये 90 डिग्री है, राइट ट्रायंगल है, तो एंगल PBD 30 डिग्री हो गया। तो angle of elevation, angle of elevation will be theta 1 which is equals to 30 degree. ये चीज समझ आ रही है। अब यहां से आपको एक रेशियो मिलेगा, क्या, पीडी परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो देखिएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस अगर मैं देखूं तो यहां पे मैं बोलना चाह रहा हूं PD upon PD upon, BD is equals to perpendicular upon base, ठीक है। ये कब होता है? पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो पंडित बद्री प्रसाद लास्ट में देखना पी आया ऊपर, हर हर बोले लास्ट में बी आया ऊपर, मतलब ये बात हो रही है टेन थर्टी डिग्री की। और टेन थर्टी डिग्री अगर मैं बोलूं कि ये हो जाएगा tan theta one, angle of elevation में मैंने लगाया, तो टेन थीटा वन यहाँ पे थर्टी डिग्री लूंगा, तो ये होगा tan thirty degree is equals to perpendicular बोले तो पीडी, यहाँ पे पीडी अपॉन बेस बोले तो यहाँ पे बीडी, और टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है वन बाय रूट थ्री, तो ये हो जाएगा one by root three Is equals to is equals to PD upon BC. तो पीडी, पीडी है यहाँ पे, अभी पीडी को पीडी रहने दो, चलो पीडी अपॉन बीडी, तो यहाँ पे ये बीडी आ गया, ये रेशियो आ गया, सॉरी बीडी था ना, बीसी क्यों लिख दिया मैंने, तो ये बीडी आएगा एक्चुअल में, यहाँ पे गलती की है, ये बीडी आएगा, पीडी अपॉन बीडी, तो ये बीडी यहाँ चला जाएगा, तो आपको बीडी, आपको बेस मिल गया इस ट्रायंगल का, बीडी की वैल्यू आ रही है पीडी रूट थ्री, क्या आ रही है पीडी रूट थ्री, तो यहाँ पे पीडी रूट थ्री ये वाली हमें वैल्यू मिल गई पीडी इंटू रूट थ्री, ये हमें वैल्यू किसकी मिली है बीडी की, ठीक है, तो बीडी की वैल्यू मिली है, सॉरी, तो ये बीडी की वैल्यू हमें मिली है कि पीडी रूट थ्री ये वैल्यू आएगी। अब बीडी इक्वल होगा एसी के, क्योंकि ये दोनों लाइन एक दूसरे के पैरेलल हैं भाई, ये दोनों लाइन एक दूसरे के पैरेलल हैं, इनके बीच का जो डिस्टेंस है जो ऊपर होगा वही नीचे होगा। तो अगर ये भी 90 डिग्री का एंगल यहां बना रहा है तो ये भी तो 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, तो दो पैरेलल लाइन इनके बीच में ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये दोनों भी पैरेलल हैं, आपस में दूरी सिमिलर है, तो बीडी की वैल्यू एसी के बराबर है एक्चुअल में। तो यहां पे एज मैं लिख देता हूं BD is equals to AC, as BD is equals to AC, therefore in triangle कौन सा <coughs> PCA, <coughs> सॉरी, चलिए इस ट्रायंगल के अंदर PCA triangle के अंदर अगर आप देखें तो यहां पे PC परपेंडिकुलर, मैं कहूंगा perpendicular upon base is equals to PC upon AC which is equals to tan, again tan, perpendicular upon base, तो perpendicular upon base tan की वैल्यू होती है tan थीटा 2 हो जाएगा यहाँ पे, और tan थीटा 2 के केस में ये थीटा 2 होगा। क्यों होगा ये थीटा 2? 45 डिग्री। अगर मैं पूरा ड्राइंग क्लियर कर दूं, ध्यान से देखना, इस ड्राइंग को क्लियर करके अब यहाँ पे थीटा 2 बनता हुआ आपको दिखाता हूं। तो यहां पर ये दोनों पैरेलल लाइन है, इनके बीच में ट्रांसवर्सल आप देखेंगे PA को और PA, तो ये दो ट्रांसवर्सल के बीच में बनने वाला जो एंगल है, सॉरी इन दो के बीच में नहीं, हॉरिजॉन्टल नहीं, ये वाले वर्टिकल दो लाइन के बीच में बनने वाला ट्रांसवर्सल अगर ये 45 डिग्री का एंगल बना रहा है यहां पर, तो ये एंगल भी 45 डिग्री का होगा। क्लियर है? तो यहां पर इस तरीके से हमने इसको 45 डिग्री बोला, ये हो जाएगा tan 45 डिग्री की वैल्यू। तो therefore tan 45 degree is equals to PC upon AC, PC upon AC।
ठीक है, तो PC अपॉन AC, ये चीज हमने यहाँ पे भी बोल दी है, तो इसमें समझने में कोई दिक्कत नहीं है। और tan 45 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, तो ये होती है 1, तो 1 is equals to PC upon AC, PC upon AC, और ये आ जाएगा AC, ये AC 1 के साथ मल्टीप्लाई होगा तो AC is equals to PC। ये बहुत अच्छी चीज हम लोगों ने प्रूव कर दिया। हमने क्या प्रूव कर दिया कि AC की जो वैल्यू है वो एक्चुअली PC के बराबर है, हमने ऐसा बोल दिया। और हमने ऊपर कैलकुलेट किया था BD की वैल्यू, तो ये जो BD की वैल्यू हुई थी वही AC की वैल्यू होगी, तो AC, AC की वैल्यू BD के बराबर है, ये भी हमने यहाँ पे बोला था कि as BD is equals to AC। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि BD AC के इक्वल है, AC PC के इक्वल है, तो BD और PC इक्वल होंगे। तो यहां पर हमने क्या किया, PD और PC को इक्वल कर दिया, therefore, therefore BD is equals to PC। एक ब्लैंक शीट में आपको लेके अब चीजें मैं समझाता हूं कि इसके आगे कैसे सॉल्व करेंगे। देखना, BD की वैल्यू आप लोगों ने निकाला यहाँ पे कितना, PD रूट थ्री, तो ये आ जाएगा यहाँ पे BD की जगह पे, आ, PD रूट थ्री, तो PD रूट थ्री आ गया। अब PD की वैल्यू तो देखना ब्लैंक शीट में ले लेते हैं, यहां पे मैं लिख देता हूं क्या कि BD is equals to PC हमने बोला था, BD is equals to PC हमने बोला था, तो इसका मतलब यहां पे BD की वैल्यू थी PD रूट थ्री। हमें और क्या दिया था, हमें क्वेश्चन में और कुछ दिया था, किसी की लेंथ दी है, yes, the angles of depression of the top and the bottom of a 8 metre tall building. ये जो बिल्डिंग दी थी BA, ये 8 मीटर की थी, ठीक है, ये 8 मीटर की बिल्डिंग थी, तो DC भी आपका 8 हो जाएगा और इसको आप 2 मिनट के लिए x मान लो, ठीक है, तो ये हो जाएगा 8 प्लस एक्स PC की वैल्यू। तो BD is equal to PC मतलब ये हो जाएगा आपका 8 प्लस एक्स PC की वैल्यू। और BD की वैल्यू कितनी है, तो BD की वैल्यू आपकी आई है PD रूट थ्री, तो ये आ गया है आपका PD रूट थ्री। और PD की वैल्यू कितनी होगी, तो PD आपका है x, तो x PD हमने लिया था, तो ये हो जाएगा x root three is equals to eight plus x. ये चीज समझ आ रही है। और यहां से जब मैं x फाइंड करूंगा तो ये हो जाएगा x root three minus x which is equals to eight, और इन दोनों में से जब x कॉमन लिया तो ये हो जाएगा root three minus one, root three minus one is equals to eight, और x की वैल्यू आएगी eight upon root three minus one. Clear है? तो ये आ गई x की वैल्यू। अब क्योंकि डिनोमिनेटर में रूट नहीं होता तो इसको रैशनलाइज कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा x is equals to eight upon root three minus one multiplied with root three plus one. Rationalization आप लोगों को आना चाहिए। मल्टीप्लाइड विथ ऊपर भी आएगा रूट थ्री प्लस वन, ये हो गया।
और यहाँ पर इसको जब मैं सॉल्व करूँगा तो x की वैल्यू आ जाएगी eight eight root three plus eight, ऊपर एट के साथ मैंने ये ब्रैकेट खोला, नीचे सॉल्व करने पे a plus b a minus b, तो ये आइडेंटिटी लगेगी a square minus b square की आइडेंटिटी, तो ये हो जाएगा रूट थ्री का स्क्वायर मतलब थ्री, ठीक है, माइनस बी स्क्वायर, तो माइनस बी स्क्वायर मतलब माइनस वन, तो ये वैल्यू हमारी x की आ जाएगी। अगर मैं 8 मल्टीप्लाई ना करूँ तो ये ब्रैकेट में रहने देते हैं, eight root three minus one upon two, two से ये एट कटा तो x की वैल्यू आ गई फोर, ब्रैकेट में आएगा रूट थ्री माइनस वन, ये चीज आपकी x निकल के आ गया। क्लियर है ये चीज? तो ये x निकला क्या है? एक्चुअली ये x निकला है ये, ठीक है। आपको निकालना है पूरा पीसी, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग की हाइट निकालनी थी, तो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग की पीसी निकालने के लिए हम करेंगे x प्लस एट। तो हमें पता है कि since since PC is equals to, since PC, हमें पूरा पीसी निकालना था, तो पीडी प्लस डीसी है, तो पीडी प्लस डीसी है, और पीडी की वैल्यू आपने अभी निकाल ली जो कि आपने x लिया था, पीडी की वैल्यू आपने x ली थी, तो x की वैल्यू मतलब four root three minus one, ये वैल्यू, ठीक है, सॉरी ये नहीं है, क्या था, फोर ब्रैकेट में था रूट थ्री माइनस वन, ये था पीडी की वैल्यू प्लस डीसी की वैल्यू है एट, ठीक है, ये आपका आ जाएगा पीसी की वैल्यू। इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो पीसी हमारा निकल के आएगा कितना, देखना four root three minus one, ये सॉल्व करूँगा तो ये हो जाएगा four root three minus four minus one is four plus eight, तो माइनस फोर प्लस एट ये हमें देगा four root three, four root three plus four. Clear है ये चीज? तो प्लस फोर, यहाँ से हमें वैल्यू क्या मिल रही है, तो ये हम अगर रूट थ्री की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दें तो पीसी हमें मिल रहा है कुल मिला के फोर बाहर ब्रैकेट में root three minus one, root three minus sorry plus one, तो रूट थ्री प्लस वन हमें मिला है। क्लियर है? तो माइनस फोर प्लस एट होता है प्लस फोर, ठीक है, तो रूट थ्री प्लस वन और रूट थ्री की वैल्यू कितनी है, ये है one point seven three plus one, तो ये वैल्यू आ जाएगी four multiplied with one plus one होता है टू पॉइंट सेवन थ्री, और इसको मल्टीप्लाई अगर करता हूं तो अप्रोक्सीमेट वैल्यू आएगी four into three is twelve, twelve का two carry one, four into seven is twenty eight, twenty nine, two carry, four into two is eight, nine, ten, तो टेन पॉइंट नाइन टू या ऐसा बोल लो इलेवन मीटर।
11 मीटर, मीटर में आएगा पूरा यूनिट, है ना, क्योंकि यहाँ पे 8 मीटर टॉल बिल्डिंग बोली थी ये सामने वाली, तो ये मल्टी स्टोरिंग बिल्डिंग जो है ये आपकी आई है 10.92, मतलब 11 मीटर के अप्रोक्सीमेट वैल्यू। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ 11 मीटर अप्रोक्स वैल्यू आई है। क्लियर है ये चीज? तो इस प्रकार से आपको इस एग्जाम्पल को सॉल्व करना था। एक बहुत प्यारा क्वेश्चन आप लोगों के सामने सॉल्व हो गया है, इंपॉर्टेंट है, ज्यादा मार्क्स में एकदम आ सकता है। क्लियर है? तो यहां तक हमने लिए हैं सिर्फ एग्जाम्पल्स जो इस चैप्टर से मुझे लगता था इंपॉर्टेंट है, जो यहां तक मैंने लिए। एक्सरसाइज के 2 से 3 क्वेश्चन उठा लेते हैं और फिर एमसीक्यू भी देख लेंगे। तो 2 क्वेश्चन मैं एक्सरसाइज से ले रहा हूं, वीडियो के साथ बने रहिए। क्या है एक्सरसाइज का क्वेश्चन, ये देखो एक्सरसाइज 9.1 का क्वेश्चन नंबर 5 पे ध्यान देना। क्वेश्चन नंबर 5 क्या है? A kite is flying at a height of 60 metre above the ground. Ground से 60 मीटर ऊपर एक काइट मतलब पतंग उड़ रही है। तो यहां पे अगर ये ग्राउंड है तो ग्राउंड से जो सीधी हाइट है काइट की, वो हाइट हमें दी है 60 मीटर, पतंग उड़ रही है, ठीक है। The string attach to the kite, इस पतंग से जो स्ट्रिंग अटैच है, ठीक है, वो string temporary tied to a point on the ground, ground के ऊपर हमने उसको टाई कर दिया स्ट्रिंग को, तो इंसान नहीं उड़ा रहा, स्ट्रिंग जो है हमने जमीन से टाइट कर दी, तो स्ट्रिंग हमने जमीन से टाइट कर दी और ग्राउंड से ही उसकी हाइट दी है। तो इस तरीके से राइट ट्रायंगल यहां बनेगा। क्या बोल रहा है? The inclination of the string with the ground is 60 degree. 2 marks या 3 मार्क्स में बहुत प्यारा क्वेश्चन आ सकता है कि जो 60 डिग्री का एंगल बन रहा है वो ग्राउंड से बन रहा है, काइट यहां पर है। Find the length of this string. आप बताइए ये लेंथ ऑफ दिस स्ट्रिंग क्या होगी? मतलब अगर एसी वो पूछ रहा है, ए बी सी ये ट्रायंगल है, तो एसी वो पूछना चाह रहा है, एज्यूम ये करना है कि no slack in the string. No slack, slack word का मतलब है कि वो जो हम पतंग उड़ा रहे हैं उस थ्रेड में कहीं पे भी कर्व नहीं है, ढीली नहीं है, एकदम टाइट हमने खींच के रखी है। तो एकदम टाइट खींच के हमने जब नीचे बांध दी, स्लैक नहीं है, तो ये हाइपोटेन्यूज हो जाएगा एक राइट ट्रायंगल का। क्लियर है? बहुत आसान क्वेश्चन। मुझे निकालना है एसी, तो एसी निकालना है, that means मैं यहां पर देखो क्या करूंगा, पहले तो मुझे गिवन क्या है, तो गिवन है मुझे let A be a kite, मैं ए को काइट मान लेता हूं, ठीक है। तो मुझे यहां पे बोला है tied, tied string is tied, हमें बोला है स्ट्रिंग जो है वो टाइड की हुई है, तो string is tied, ठीक है, at point C as shown in figure. ये टीचर को जो दिखा के आना, एज शोन इन फिगर, जैसा कि फिगर में दिखाया है। तो angle of elevation, angle of elevation यहां पे जो थीटा दिया है वो है 60 डिग्री का, 60 डिग्री का, और A B length of the kite from the ground, मतलब हाइट ऑफ द काइट, तो हमें हाइट ऑफ काइट दी है, height of kite from ground, ground से दी है, तो ये हमें हाइट दी है कितनी, 60 मीटर। क्लियर है, 60 मीटर की हाइट पे काइट उड़ रही है। अब हमें क्या निकालना है, तो टू फाइंड, हमें क्या बताना है, हमें पता करना है हाइपोटेन्यूज मतलब length of string, length of string हमें निकालनी है। और यहां पे अगर मैं लिख दूं लेंथ ऑफ स्ट्रिंग का मतलब है ये एसी फाइंड करने को बोल रहा है। क्लियर है? चलो कैसे सॉल्व करेंगे, तो रेड पेन चूज कर लेते हो, यहीं पे सॉल्व करते हैं सामने ही। अब देखो एसी जो हमें फाइंड करना है अपॉन, और जो हमें पता है एसी अपॉन एबी, क्या मैं बोल सकता हूं एसी अपॉन एबी। अब ये एसी अपॉन एबी में देखूं तो ये फॉर्मूला है हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर का, ठीक है। अब हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर मतलब परपेंडिकुलर, हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर का मतलब है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है। अब देखो हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर, तो hypotenuse upon perpendicular sine cos tan cosec sec cot, तो यहां पे बेसिकली हमें कॉट मिल रहा है, और सॉरी कॉट कह रहा हूं, साइन कॉस टेन कोसेक मिल रहा है, तो ये कोसेक का फॉर्मूला बन गया हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर। या हम ऐसा बोल सकते हैं साइन अगर हम ले लें परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो हम एक काम करते हैं इसको साइन ले लेते हैं, ठीक है। तो हम ऐसा बोलते हैं कि sine theta is equals to, इसका रेशियो होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। हमें परपेंडिकुलर पता है, हमें हाइपोटेन्यूज पता है। साइन थीटा की वैल्यू यहां पे हम ले लेते हैं साइन 60 डिग्री, ये ले लिया, which is equals to perpendicular हमें पता है यहाँ पे 60, तो परपेंडिकुलर हम ले रहे हैं ए बी और हाइपोटेन्यूज हम ले रहे हैं ए सी, ठीक है। तो ए बी हमें दिया है 60 और ए सी हमें फाइंड करना है, ये ए सी हमें फाइंड करना है, ठीक है। अब साइन 60 डिग्री की वैल्यू कितनी, तो साइन 60 डिग्री की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं root three by two which is equals to sixty upon A C. इसको सॉल्व करिए, इसको एक ब्लैंक शीट में सॉल्व कर लेते हैं। तो root three by two, root three by two is equals to sixty metre जो परपेंडिकुलर दिया था अपॉन ए सी।
इस रेशियो को जब मैं सॉल्व करूंगा एसी यहां चला जाएगा और ये आ जाएगा 60 multiplied with 2 upon root three. Clear है ये चीज, सॉल्व हो गया। अब क्योंकि डिनोमिनेटर में रूट है तो रूट को रैशनलाइज करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा एसी की वैल्यू 60 into two into root three ऊपर जाएगा, नीचे root three multiplied with root three होता है थ्री, तो ये हो जाएगा 120 multiplied with root three upon three, three से ये 120 कटा तो ये हो जाएगा थ्री फोर टाइम्स ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा फोर्टी रूट थ्री। ये हमारा एसी निकल आया लेंथ ऑफ दिस स्ट्रिंग। तो लेंथ ऑफ दिस स्ट्रिंग ये एसी निकल के आ गया जो कि मीटर में आएगा यूनिट, तो ये हमारा आ गया है forty root three metre. Clear है? बहुत प्यारा क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन आप लोगों के सामने कैसे सॉल्व करना था वो बता दिया। पतंग को हमने जमीन में टाइट किया था, ठीक है, और ये हमने एसी कुल मिला के फाइंड कर दिया। क्लियर? बस इसी तरीके से आपको सॉल्व करना था। बोर्ड कर देते हैं क्लियर। आ जाते हैं वापस सवाल क्वेश्चन नंबर फाइव पे, तो यहां पे भी कर देते हैं बोर्ड क्लियर। एक क्वेश्चन एक्सरसाइज से और लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है उसको देखना। Question, two poles of equal heights are standing opposite each other on either side of the road. अब देखो इस सवाल में ये क्या बोल रहा है, इस सवाल में ये कह रहा है कि दो पोल्स हैं, पोल्स कितने हैं, दो हैं, और वो दोनों इक्वल हाइट के हैं जो कि अपोजिट है एक दूसरे के, ठीक है। तो आपको सवाल समझना बहुत जरूरी है। On the either side of the road, on the either side of the road मतलब रोड के दोनों तरफ अपोजिट में दो पोल्स स्टैंडिंग पोजीशन में है और दोनों की हाइट जो है वो एकदम सिमिलर है। तो यहाँ पे हम एक ड्राइंग बना लेते हैं, हम एक पोल ये ले लेते हैं और दूसरा पोल हम ये ले लेते हैं, ठीक है। और ये रोड के इधर साइड में है, तो ये मैंने इधर साइड में दो पोल्स ऑफ सेम हाइट मैंने खड़ा कर दिया, विच इज 80 मीटर वाइड। क्या रोड की बात हो रही है, रोड जो है वो 80 मीटर जो है वो वाइड है, चौड़ी है, तो 80 मीटर तो मतलब ये टोटल जो रोड की लेंथ हमें दी है ये 80 मीटर दी है, यहां से यहां और यहां से यहां। तो इतना प्यारा क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद from a point between them on the road, ठीक है, रोड के ऊपर एक ऐसा पॉइंट है जो कि इन दोनों पोल्स के बीच में है, बीच में या जहां पे भी है, ठीक है। The angle of elevation, angle of elevation का मतलब नीचे से ऊपर की तरफ देख रहे हैं आप, तो angle of elevation of the top of the poles are 60 degree and 30 degree. अब देखो यहां पे सवाल समझना पड़ेगा कि एक पॉइंट ऐसा है कि जब उस पॉइंट से मैं दोनों पोल्स को देखूंगा तो जो एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है वो 60 डिग्री और 30 डिग्री बन रहा है। तो यहां पे बात को समझना कि जिस पॉइंट की बात ये लोग कर रहे हैं वो पॉइंट किसी ना किसी पोल के बहुत पास में होगा। द रीजन इज बीइंग कि पॉइंट से जब मैं पोल की हाइट देखता हूं तो एंगल बड़ा बनेगा, और जब उस पॉइंट से दूसरा पोल देखूंगा क्योंकि वो एंगल कम है तो वो पॉइंट दूर होगा, ठीक है। तो ये वाला जो एंगल है ये 30 डिग्री का होगा, क्योंकि मैं दूर से पोल देख रहा हूं तो एंगल कम बनेगा, और मैं पास आके पोल की हाइट देख रहा हूं तो एंगल बड़ा बनेगा, ठीक है। तो यहां पे एंगल्स की समझ आपको होनी चाहिए कि 60 डिग्री का एंगल और 30 डिग्री का एंगल किस साइड बनना चाहिए। अब find the height of the poles and the distance of the point from the pole. अब बात को समझना, इस पॉइंट का एक तो डिस्टेंस दोनों पोल से बताना है और दूसरा इन पोल्स की हाइट बतानी है। तो इसका थोड़ा सा नामकरण कर देते हैं। मैं बोल देता हूं ये, ये वर्टेक्स है ए, ये पॉइंट है बी और ये पॉइंट को मैं ले लेता हूं सी, ठीक है। इस पॉइंट को मैं बोल देता हूं डी और इस पॉइंट को मैं बोल देता हूं ई, ठीक है। तो A B C D E मैंने नाम दे दिए। अब इसके बाद हमें यहाँ पे गिवन लिखना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो गिवन में हमें क्या-क्या दिया हुआ है, तो मैं यहाँ पे गिवन में बोल रहा हूं कि बी से लेके ई तक का जो डिस्टेंस है, तो डिस्टेंस बिटवीन बोथ पोल्स आपको दिया हुआ है। तो distance between both poles, distance between both poles, और ये दोनों पोल्स के बीच का जो डिस्टेंस है इसको हम बी ई बोलेंगे। क्या बोलेंगे? बी से लेके ई। तो ये हमें दिया है 80 मीटर, ये हमने लिख दिया। दूसरा जो पॉइंट सी है, तो सी से एंगल ऑफ एलिवेशन जो बन रहा है वो 60 डिग्री बन रहा है उस पोल डीई के लिए। तो एंगल ऑफ एलिवेशन, ऐसे मैं बोल देता हूं कि angle of elevation of pole DE which is equals to theta one मान लेता हूं, और ये हमारा हो जाएगा कितना, 60 डिग्री। तो मैंने इस 60 डिग्री को थीटा वन मान लिया और हम एंगल ऑफ एलिवेशन डीई का टॉप देख रहे हैं, डी पॉइंट देख रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही हमें गिवन है angle of elevation, angle of elevation of pole, कौन से पोल की बात हो रही है, ए बी की पोल की बात हो रही है। तो ये हो जाएगा हमारा थीटा टू, जिसको हम 30 डिग्री, ठीक है। तो ये सब हमें दिया हुआ था, ये हमने ऐसे का ऐसे लिख दिया। और दूसरा मैं यहां पे बोल रहा हूं let the height of both pole is equals to h metre which is equals to A B. कौन से दो पोल हैं, which is equals to A B and D. तो दोनों पोल की जो हाइट है वो मैंने एच मीटर ले ली है, ये एच मीटर ले ली है। अब यहां से मैं एक काम करता हूं कि सी से लेके ई तक का जो डिस्टेंस है इसको मैं एक्स मान लेता हूं, ठीक है। तो मैं एक चीज और यहां पे मान के चल रहा हूं, let the distance, let the distance between, let the distance, uh, from point C to pole A D E is equals to x metre. अगर मैं इसको x मान लेता हूं, इस डिस्टेंस को यहां से यहां तक के डिस्टेंस को अगर मैं x मान लेता हूं, तो इसका मतलब B से लेके C तक का जो डिस्टेंस होगा, B से लेके C तक का जो डिस्टेंस होगा ये होगा 80 माइनस एक्स। कोई डाउट नहीं यहां पर भाई, टोटल डिस्टेंस 80 है, इसमें से x हटा दिया तो BC का जो डिस्टेंस है वो 80 माइनस एक्स आ जाएगा। तो यहां पे मैं लिख दूंगा therefore the distance, the distance from point C to pole, कौन सा pole, A B is equals to, ये हमारा हो जाएगा 80 माइनस एक्स। कोई डाउट नहीं है यहां तक। तो ये हमने यहां तक सॉल्व कर लिया है 80 माइनस एक्स मीटर। सारी कहानी मीटर में चल रही है, हम भी मीटर में चलने देंगे। तो ये पूरी चीज मैंने क्या किया, ये मैंने गिवन में लिख दिया। अब टू फाइंड में क्या है, तो एक काम करते हैं, ब्लैंक शीट लेते हैं और यहां पे लिखते हैं टू फाइंड। हमें पता क्या करना है एक्चुअली, तो हमें हाइट ऑफ द पोल सबसे पहले फाइंड करना है। तो हाइट ऑफ पोल हमें फाइंड करना है which is equals to H, ठीक है। और दूसरा हमें डिस्टेंस पता करना है, distance of point, distance of point C from both poles, from both poles, ये हमें बताना है, फ्रॉम बोथ पोल्स। तो ये दो चीजें हमें फाइंड करनी है। इन दो चीजों के लिए हम यहाँ पे इसको मेंशन कर देते हैं कि फर्स्ट हमें ये पता करना है, सेकंड हमें ये पता करना है। चलिए, height of the pole H है, distance of the point C from both poles ये हमें फाइंड करना है। चलिए कैसे पता करेंगे, तो जो ड्राइंग हमने पीछे बनाई है वो एक बार यहाँ और बना लेते हैं। ये डिस्टेंस है, ये पॉइंट हमने सी यहाँ पे लिया था, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे नाम दिया था A B C D and E point, ऐसे हमने नाम दिया है, ठीक है। ये एंगल जो है ये है आपका 30 डिग्री का, तो 30 डिग्री, और ये जो एंगल है ये है 60 डिग्री का। चलिए, क्या मैं ऐसे बोल सकता हूं कि in triangle, in triangle DEC, DEC की अगर मैं बात करूं तो यहां पे ये जो DE है ये मैंने H माना है इस पोल की हाइट को, तो ये हमारा हाइट आ गया H, ठीक है, जो हमने माना है। और हमने C से लेके E तक का जो डिस्टेंस है ये हमने X माना है, तो एक H माना है, एक X माना है। तो हम क्या बोल रहे हैं कि इस ट्रायंगल में, कौन से ट्रायंगल में, DCE ट्रायंगल में अगर मुझे DE अपॉन CE करना है, इस चीज को समझना, अगर मुझे DE अपॉन CE लिखना है, दैट मींस DE जो है वो परपेंडिकुलर है और CE जो है इस ट्रायंगल में वो बेस है।
ये चीज समझ आ रही है? तो हमने क्या किया, DE upon C is equals to perpendicular upon base, और ये रेशियो trigonometry में कहां पे आता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ये आता है tan of, tan of 60 degree. तो tan 60 डिग्री की जो वैल्यू है वो है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि tan 60 degree is equals to perpendicular बोले तो h और बेस बोले तो x, तो h अपॉन x आ गया tan 60 डिग्री की वैल्यू। ठीक है, अब tan 60 डिग्री कितना होता है, तो tan 60 डिग्री की जो वैल्यू होती है वो होती है रूट थ्री। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि रूट थ्री की वैल्यू आ गई h अपॉन x। क्लियर है ये चीज? अब x जो है ये ट्रांसपोजिशन मेथड से रूट थ्री के पास चला जाएगा और ये x यहां जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा x रूट थ्री जो कि वैल्यू आ रही है h की। तो इसको हम एक बॉक्स में डाल देते हैं। ये हमारे पास हाइट आ गई है एक पोल की। क्लियर है? जब मेरे पास हाइट आ गई तो ये मैंने ट्रायंगल लिया था ट्रायंगल DEC। अब मैं लूंगा triangle ABC। In triangle ABC अगर मैं बोलूं रेशियो यहां पे AB अपॉन BC, तो AB अपॉन BC मतलब इस ट्रायंगल में ये परपेंडिकुलर है और ये बेस है, तो यहां पे मैं बोलूंगा P अपॉन B, और P अपॉन B का रेशियो अगेन tan में आता है, तो हम कहेंगे यहां पर ये हो जाएगा tan 30 डिग्री। क्लियर है? तो tan 30 डिग्री यहां पर हमारा बनेगा क्या, AB अपॉन BC। तो AB है हमारा H और BC, B से लेके C तक की जो दूरी है ये अभी मैंने समझाई, ये दूरी है 80 माइनस एक्स। क्यों 80 माइनस एक्स? टोटल डिस्टेंस था 80, उसमें से x हटा दिया तो ये बचा है 80 माइनस एक्स, तो ये आ जाएगा h upon 80 minus x. Clear? और tan 30 डिग्री की वैल्यू 1 बाय रूट थ्री होती है, तो यहां पर 1 by root three is equals to h upon 80 minus x. देखो कितने प्यारे तरीके से ये सॉल्व होकर आया है यहां पर। अब 80 माइनस एक्स यहां चला जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर रहा हूं मैं, तो ये हो जाएगा 80 minus x upon root three which is equals to h. एक पोल की हाइट ये आई है और एक पोल की हाइट ये आई है, तो दोनों पोल की हाइट क्योंकि सिमिलर है इस कारण मैं इसको बोलूंगा 1 और इसको बोलूंगा 2, 1 इज इक्वल्स टू 2, ठीक है, दोनों आपस में इक्वल हो जाएंगे। तो यहीं पे इसके सामने मैं सॉल्व कर देता हूं, ये हो जाएगा x रूट थ्री, देखना x root three is equals to x root three is equals to eighty minus x by root three, तो eighty minus x by root three.
ये हो गया, क्लियर है। अब यहां से हम x फाइंड कर सकते हैं, ये रूट थ्री इसके साथ जाके मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा x root three multiplied with root three which is equals to eighty minus x, clear. और root three into root three होता है थ्री एक्स, तो ये होगा three x is equals to eighty minus x, और ये माइनस एक्स यहां जाएगा तो ये प्लस फोर एक्स हो जाएगा, ठीक है, माइनस एक्स यहां जाएगा तो प्लस होगा, थ्री एक्स प्लस एक्स होगा फोर एक्स, तो ये वैल्यू हो जाएगी four x is equals to eighty, और एक्स की वैल्यू फाइनली हमारे पास आ रही है ट्वेंटी। क्या आई है एक्स की वैल्यू ट्वेंटी। कैसे, ये फोर एट्टी के नीचे चला गया तो फोर टू टाइम्स होता है एट, तो एक्स की वैल्यू आ गई ट्वेंटी। आंसर नहीं आया अभी, बात को समझना। ये जो एक्स आया ये ये आया क्या, सी से लेके ई तक की दूरी आई है, सी से लेके ई तक की दूरी आई है। हम एक शीट और ले लेते हैं, चलिए तो यहाँ पे एक शीट और बढ़ा लेते हैं। चलिए ये मैंने नेक्स्ट शीट ले ली है, इसके ऊपर मैं आपको बताऊंगा कि क्या क्या आपकी वैल्यू आई है। देखना ये दो पोल्स थे, इस पोल्स में ये जो दूरी थी ये हमने एक पॉइंट लिया था सी, तो यहाँ पे था पॉइंट सी, दो मिनट होल्ड करिएगा थोड़ा सा, चलिए यहाँ पे देखना ये था पॉइंट सी, तो सी से लेके ई तक की दूरी ये आपने कैलकुलेट कर लिया है एक्स, जो कि आपका आ रहा है कितना, पीछे जाके शीट में देखें ये हमारा आ रहा है ट्वेंटी, तो ये हमारा आया है ट्वेंटी। अब यहां से यहां तक की दूरी, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक की दूरी अगर मैं देखूं तो ये थी एट्टी माइनस एक्स, और x की वैल्यू तो ट्वेंटी है, तो x की वैल्यू क्योंकि ट्वेंटी है तो मैं यहां पे जब सब्सटीट्यूट करूंगा तो ये डिस्टेंस कौन से पॉइंट से, ए बी, तो बी पॉइंट से सी तक की दूरी, तो बी सी की दूरी हमारी आ गई है 80 माइनस एक्स, एक्स 20 सब्सटीट्यूट कर दो तो 80 माइनस 20 होता है 60, तो ये आ गया 60। ये वैल्यू आई है बी सी की इस पोल ए बी की सी पॉइंट से, और ये जो पोल था ए बी सी डी, ये जो पोल था डी ई, डी ई की वैल्यू हमारे पास आई है 20। अब यूनिट क्या है, तो पूरी कहानी मीटर में चल रही थी, इस कारण हम कहेंगे 60 मीटर एंड 20 मीटर, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो हमने सेकंड पार्ट को पहले सॉल्व कर लिया जो हमें यहाँ पे सॉल्व करना था। अगर आप पीछे आके देखें तो distance of point C from both poles ये हमने कैलकुलेट कर लिया। अब हम फर्स्ट की तरफ जाते हैं, तो height of the pole H बताइए क्या होगा। तो height of the pole H, अगर ये एच था, ठीक है, और ये यहां से जो एंगल बन रहा था ये 30 डिग्री का था, और ये जो पॉइंट बन रहा था यहाँ पे एंगल ऑफ एलिवेशन 60 डिग्री था। तो आप लोगों ने देखा कि h की वैल्यू आप लोगों ने पीछे कैलकुलेट की है ऑलरेडी। क्या किसी एक में भी आप अगर x सब्सटीट्यूट कर देंगे तो आपको h मिल जाएगा। तो h is equal to x root three, मैं क्या कर रहा हूं, x की वैल्यू फर्स्ट इक्वेशन में सब्सटीट्यूट कर रहा हूं, तो यहां पर मैं बोलूंगा h is equal to x root three था, फर्स्ट इक्वेशन जो था, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ substitute, substitute x equals to 20 metre in, in first equation, तो ये हाइट ऑफ द पोल निकल के आ जाएगा और ये आएगा 20 रूट थ्री मीटर। खत्म कहानी। अगर सवाल में रूट थ्री की वैल्यू दी है तो आप रूट थ्री की वैल्यू को यहाँ सब्सटीट्यूट करेंगे और सॉल्व करेंगे 1.732, क्योंकि सवाल में नहीं दी। अगर मैं सवाल पे आता हूं तो यहाँ पे रूट थ्री की वैल्यू कहीं नहीं दी, तो आपको रूट थ्री की वैल्यू नहीं सब्सटीट्यूट करनी, आंसर को वैसे ही छोड़ दो। क्लियर है ये चीज? तो हमने पूरा पहले गिवन लिखा, गिवन के बाद हमने क्या किया था, तो गिवन के बाद हम लोग आए थे उसके टू फाइंड वाले पार्ट पे, और ये फाइंड करके हमने x निकाला था। x से हमने ये वाला डिस्टेंस c निकाला, फिर BC निकाला, फिर AB height, pole of the height निकाली। क्लियर है ये चीज? तो चलो बोर्ड क्लियर कर देते हैं। ये मैंने किया बोर्ड क्लियर, पीछे से भी बोर्ड क्लियर कर दीजिए। चलिए बोर्ड क्लियर हो गया है, हमारे पास स्पेस आ गई है नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। तो एक्सरसाइज 9.1 में आपने एक क्वेश्चन नंबर 10 भी देख लिया। एक और क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 15, ठीक है। तो एक्सरसाइज 9.1 में आपके सामने एक सवाल और लेकर आया हूं जो कि एक अच्छा सवाल है, ज्यादा मार्क्स में देखने को एकदम मिल सकता है और एक डिफरेंट वैरायटी है, ठीक है। यहां पे क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर 15 में कि a straight highway leads to the foot of a tower. क्या बोल रहा है, एक सीधा हाईवे जा रहा है और उसका जो अंत है वो एक पोल है, ये ऐसा बोलना चाह रहा है। तो बात को समझना, ये हाईवे जा रहा है और हाईवे का जो अंत है वो एक पोल है, ठीक है। इसके बाद ये क्या बोल रहा है, a man standing at the top of the tower, एक आदमी जो है वो इस टॉप पे बैठा हुआ है, टॉवर के टॉप पे बैठा हुआ है, ठीक है। At an angle of depression 30 degree, top of the tower observes a car at an angle of depression 30 degree. ये बंदा एंगल ऑफ डिप्रेशन मतलब नीचे देखने का जो एंगल बन रहा है, नीचे देखने का एंगल मैंने आप लोगों को समझाया था कि यहां पर आप एक पैरेलल लाइन डॉटेड लाइन बना दीजिए, तो जब देखने वाली हॉरिजॉन्टल लाइन नीचे की तरफ होती है तो वो एंगल ऑफ डिप्रेशन कहलाता है। दैट मींस अगर कोई गाड़ी यहां पर है तो इस गाड़ी को देखने का जो एंगल बन रहा है यहां से वो 30 डिग्री का एंगल बन रहा है। तो एंगल ऑफ डिप्रेशन उन्होंने दिया है 30 डिग्री। क्लियर है ये चीज? तो एरो में इस साइड बना देता हूं, जो लाइन ऑफ साइट है वो इस तरफ है। क्लियर? 30 डिग्री का एंगल ऊपर बन रहा है। अब इसके बाद क्या बोल रहा है, which is approaching the foot of the tower with a uniform speed. तो ये गाड़ी जो है ये पोल की तरफ आ रही है और इसकी जो स्पीड है वो यूनिफॉर्म स्पीड है। यूनिफॉर्म स्पीड का मतलब स्पीड उस वो ना बढ़ा रहा है ना कम कर रहा है, एक यूनिफॉर्म स्पीड है, एक जैसी स्पीड उसने रखी है और वो गाड़ी आ रही है पोल की तरफ, ऐसा ये बोलना चाह रहा है। तो हम एक काम करते हैं, पहले तो इस ट्रायंगल का नामकरण करते हैं ए बी सी। मैं कहूंगा एक कार सी पॉइंट से बी पॉइंट की तरफ आ रही है, ठीक है, और एंगल ऑफ डिप्रेशन 30 डिग्री है।
आगे क्या बोल रहा है, सिक्स सेकेंड्स लेटर, छह सेकेंड के बाद उसने फिर से उस कार को देखा। छह सेकंड के बाद जब उसने उस गाड़ी को देखा तो angle of depression of the car is found to be 60 degree, ठीक है। वो जो एंगल ऑफ डिप्रेशन बन रहा था वो 60 डिग्री का बन रहा था, दैट मींस गाड़ी यहां तक आ चुकी थी, ठीक है। और एंगल ऑफ डिप्रेशन जो बन रहा था वो यहां से यहां, ये एंगल ऑफ डिप्रेशन है, ठीक है। एक ये 30 डिग्री और ये जो एंगल ऑफ डिप्रेशन बना है ये 60 डिग्री का एंगल ऑफ डिप्रेशन बना है। तो ये पॉइंट सी से डी पॉइंट तक आ गई थी 6 सेकंड के अंदर। तो ये जो डिस्टेंस कवर हुआ है ये 6 सेकंड में कवर हुआ है, टाइम दिया हुआ है। ये जो डिस्टेंस कवर हुआ है ये 6 सेकंड में कवर हुआ है, ऐसा इन्होंने बोला है। अब आगे क्या बोल रहा है, find the time taken by the car. अब आप बताइए कार को कितना समय लगेगा to reach the foot of the tower from this point. इस पॉइंट से अगर अब गाड़ी को इस पॉइंट तक आना है तो कितना समय लगेगा, ये टाइम आपको कैलकुलेट करना है। डी से बी तक का टाइम आपको कैलकुलेट करना है। इतना प्यारा क्वेश्चन, एक डिफरेंट वैरायटी और एक अच्छा क्वेश्चन स्कूल एग्जाम में ज्यादा मार्क्स में देखने को मिल सकता है। तो चलिए यहां पे सबसे पहले हम गिवन लिख लेते हैं, हमें क्या-क्या दिया हुआ है। तो हमें दिया हुआ है अ पोल, ठीक है, a pole, a pole of H metre, हम ऐसा बोलते हैं क्योंकि पोल की हमें हाइट नहीं पता तो हम उसको एच मीटर का पोल मान लेते हैं। तो ए से बी तक का ये जो पोल का हाइट है ये अगर एच है, ठीक है, ये अगर एच है तो a pole of H metre, और यहां पे जो कार है, ठीक है, तो car, car is approaching, approaching towards, towards foot of pole, foot of pole, और ये पोल का जो फुट है ये है point B, foot of pole B. Clear है ये चीज, ठीक है। जो डिस्टेंस कवर हुआ है सी डी, ये हमें 6 सेकंड दिया है, तो angle of, angle of depression हमें दिया है। अब पहले तो हम एंगल ऑफ डिप्रेशन से एंगल ऑफ एलिवेशन निकालते हैं कि क्या-क्या बनेगा। तो बात को समझना, ये लाइन इस लाइन के पैरेलल है, ये ट्रांसवर्सल है एसी, क्योंकि एसी ट्रांसवर्सल है इन दोनों पैरेलल लाइंस के बीच में, क्योंकि एसी ट्रांसवर्सल है तो जो एंगल यहाँ 30 डिग्री का बन रहा था वो एंगल यहाँ 30 डिग्री का बनेगा। मतलब यहाँ पे जो एंगल है ये एंगल ऑफ एलिवेशन, अगर मैं कार से उस आदमी को देखूं, ठीक है, तो भी एंगल ऑफ एलिवेशन जो है वो 30 डिग्री का रहेगा। और जैसे जैसे गाड़ी आगे बढ़ती जाएगी, क्योंकि एंगल ऑफ डिप्रेशन 60 डिग्री था तो उस गाड़ी से ऊपर देखने पे एंगल ऑफ एलिवेशन 60 डिग्री यहां पे होगा।
क्लियर है? अब आपको यहाँ पे दो ट्रायंगल्स मिल रहे हैं, एक ट्रायंगल मिल रहा है ए बी डी और एक ट्रायंगल मिल रहा है ए बी सी, तो दो ट्रायंगल्स मिल रहे हैं आपको। चलिए अब लेकिन, लेकिन इसको सॉल्व करने से पहले, क्योंकि हमें चीजें जो दी हैं वो टाइम के हिसाब से दी है, डिस्टेंस नहीं दिया। क्या नहीं दिया? डिस्टेंस नहीं दिया। हमें सी से लेकर डी तक का डिस्टेंस नहीं दिया। तो हम एक काम करते हैं, हम ऐसा बोलते हैं कि let the distance, let the distance, uh, C B total distance, ठीक है, कार जहां से उसने देखनी चालू की थी वहां से वहां तक का डिस्टेंस, अगर मैं बोल दूं कि ये डिस्टेंस x था, कितना था ये डिस्टेंस? x था, तो अगर मैं ऐसा बोल रहा हूं let the distance C B is equals to, या इसको ना मानते हुए हम एक काम करते हैं, let the distance C B ना बोलते हुए हम बोलते हैं डिस्टेंस सी डी। देखो डिस्टेंस सी डी देखना कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो सी से लेके डी तक का डिस्टेंस, और डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, तो आपको स्पीड का फॉर्मूला पढ़ा होगा, बचपन में हमने पढ़ा था, speed is equals to distance upon time. तो डिस्टेंस अपॉन टाइम, क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि डिस्टेंस अगर कैलकुलेट करना है तो स्पीड को टाइम के साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो स्पीड मल्टीप्लाइड विद टाइम ये आपका डिस्टेंस का फॉर्मूला हो जाएगा। तो distance is equals to speed multiplied with time. इस फॉर्मूले का अगर यूज मैं यहां पे करूं तो डिस्टेंस सीडी को मैं ऐसा बोलूंगा कि भाई कितना टाइम लगा, 6 सेकंड, और स्पीड क्या थी, तो यूनिफॉर्म स्पीड थी। तो उस यूनिफॉर्म स्पीड को मैं एक काम करता हूं, उस यूनिफॉर्म स्पीड को मैं मान लेता हूं x metre पर सेकंड। स्पीड को मैं मान के चल रहा हूं, तो यहां पे सबसे पहले वो लिख देते हैं let the speed of car, let the speed of car is equals to x metre per second. Second के हिसाब से दिया है, मीटर में चीज ले रहे हैं, ठीक है, तो मीटर पर सेकंड का मैंने स्पीड ले लिया, तो यहां पे मैं ऐसा बोलूंगा therefore distance, therefore distance CD is equals to 6 second लगे हैं कवर करने के लिए, तो टाइम लगा है 6 सेकंड, स्पीड है x, तो ये हो जाएगा 6x। क्लियर है, मीटर में 6x मीटर, इसमें मेरे ख्याल से कोई डाउट नहीं होगा। तो अगर ये डिस्टेंस 6x है, कितना है ये डिस्टेंस, मैं ये छह, 6 सेकंड हटा के यहां पे 6x लिख देता हूं। क्लियर। एंड सिमिलरली मैं यहां पे बोलूंगा, similarly distance डिस्टेंस, पहले हमने सी डी लिया था, अब हम डी बी ले रहे हैं। Similarly the distance DB, D से लेके बी तक का भी तो कोई डिस्टेंस होगा, वो डिस्टेंस कितना होगा? तो again speed multiplied with time, speed हमने क्या लिया था एक्स, और टाइम हम मान लेते हैं उसको स्मॉल टी टाइम लग रहा है, तो T small T multiplied with X ऐसा मैं बोल सकता हूं। तो T multiplied with X metre, ये डिस्टेंस उसको लग रहा है डी से बी आने में। तो यहां से डी से बी टी एक्स मैंने क्यों बोला, क्योंकि मैंने टाइम भी सपोज किया है, वो मैंने लिखा नहीं है, तो उसको भी यहां लिख देते हैं। लेट, यहां पे भी एक लाइन खींच देते हैं, let time taken, let time taken by car to reach, to reach point D to B, D से बी पॉइंट तक जाने के लिए उसको जो टाइम लगा है वो टी सेकेंड्स लगे हैं, ऐसा बोल सकते हैं। क्लियर है? तो ये चीज को मैंने यहां पे लिखा है, ये मैंने आपको समझाया। अब देखो आपके पास डिस्टेंस आ गया, सी से डी तक का डिस्टेंस आ गया, डी से बी तक का डिस्टेंस आ गया। अब मैं यहां पर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज का यूज कर सकता हूं। थोड़ा सा क्वेश्चन पे ध्यान बना के रखना, बहुत आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। चलो यहां पे मैं ऐसा एक काम करता हूं, पहले ड्राइंग बना लेते हैं। ये कार आ रही थी और ये बंदा यहां से वॉच कर रहा था। एंगल ऑफ एलिवेशन यहाँ पे 30 डिग्री था, यहाँ पे 60 डिग्री हुआ, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है ये 6x है और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है ये टी एक्स है, ठीक है। और ये जो पोल की हाइट है ये एच है, क्लियर। और हमने नामकरण क्या किया था तो वो भी देख लेते हैं, ए बी सी और बीच में डी। तो ये पॉइंट था ए, ये पॉइंट था बी, ये पॉइंट था सी और ये पॉइंट था आपका डी पॉइंट, ठीक है। तो ये इस तरीके से बस आपको ये डाटा गिवन है। अब इस डाटा से देखना, इन ट्रायंगल क्या मैं बोल सकता हूं, in triangle A B D, A B D height मतलब पोल की अगर मैं हाइट देखूं तो पोल है आपका ए बी और डिस्टेंस है डी बी, तो ये बेस है A B upon D B, तो ये था परपेंडिकुलर, ये था अपॉन बेस, ये था आपका टेन का रेशियो, तो टेन 60 डिग्री यहां पे आ जाएगा। क्लियर है ये चीज? तो टेन 60 डिग्री की वैल्यू क्या आई, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। इस चीज को जब मैं सॉल्व करूंगा तो टेन 60 डिग्री की वैल्यू होती है रूट थ्री, ये मैंने डाला root three is equals to perpendicular है हाइट ऑफ द पोल और बेस का जो डिस्टेंस है वो है टी एक्स। कोई डाउट नहीं, क्लियर है। तो हाइट ऑफ द पोल यहां से कितना आया, तो हाइट ऑफ द पोल आ गया रूट थ्री multiplied with T X. Clear है ये चीज? तो ऐसे मैं बोल सकता हूं root three multiplied with T X, ये आई है हमारी height of the pole H. इसको ऐसे का ऐसे ही छोड़ देते हैं। अब अगर मैं दूसरा ट्रायंगल देखूं एबीसी, बड़ा वाला ट्रायंगल, तो यहां पे हम लिख देते हैं इन ट्रायंगल एबीसी। अब जो रेशियो बनेगा वो बनेगा ए बी अपॉन बी सी। भाई ये पोल की हाइट मतलब परपेंडिकुलर अपॉन पूरा बेस, ठीक है। ये अगेन बनेगा आपका एच अपॉन एच अपॉन, या मैं ऐसा लिख दूं कि ये था आपका परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ये रेशियो हमारा आता है अगेन टेन में, और यहां पे जो डिग्री आएगी वो आएगी टेन थर्टी डिग्री। क्लियर है? और टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, तो टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है वन बाय रूट थ्री, ये आ गया one by root three which is equals to perpendicular बोले तो हाइट अपॉन बेस, बेस ये है टोटल डिस्टेंस, और ये टोटल डिस्टेंस आपका आएगा six x plus T x, ये वाला डिस्टेंस प्लस ये वाला डिस्टेंस, तो टोटल डिस्टेंस आ रहा है six x plus T x, ये मैं यहां लिख दूंगा six x plus T x. Clear है? चलिए यहां पे एक लाइन खींच देते हैं और आगे समझते हैं कि अब यहां से कैसे सॉल्व करना है। एच की वैल्यू ये जो थी ना, इसको उठा के जब यहां सब्सटीट्यूट कर दोगे तो एक काम करते हैं कि यहां से हम बोल देते हैं कि एच की वैल्यू एक तो हमारे पास यहां से आ रही है, वो क्या आ रही है six x plus T x, यहां चला गया तो ये आ गई C A six x plus T x upon root three. Clear है ये चीज? तो ये एक एच की वैल्यू है और ये एक एच की वैल्यू है, इसको आप वन दे दीजिए और इसको आप टू दे दीजिए। एक ब्लैंक शीट ले लेते हैं, चलिए ब्लैंक शीट पे आ जाएं तो एक ब्लैंक शीट और ऐड कर लेते हैं यहाँ पे। चलिए ओके, अब यहाँ समझना, दोनों इक्वेशन ले लेते हैं और दोनों इक्वेशन को इक्वलाइज कर देंगे। तो दो इक्वेशन यहाँ पे क्या लिखी हुई है उसको ध्यान देना। यहाँ पे एक इक्वेशन आई थी आपकी एच की वैल्यू, ठीक है, तो h is equals to, h is equals to यहाँ पे h की वैल्यू हमारे पास आई थी रूट थ्री टी एक्स, ठीक है, तो रूट थ्री टी एक्स ये थी root three multiplied with T x, एक वैल्यू हमारे पास ये थी, और h की दूसरी वैल्यू जो हमारे पास निकल के आई है वो निकल के आई है six x plus T x upon root three, तो six x upon six x plus दो मिनट, सिक्स एक्स प्लस क्या बोला है T x upon root three, तो T x upon root three, तो T x upon root three एक वैल्यू ये आई है। अब देखो ये एच क्या था, ये एच जो था ये पोल था, पोल की हाइट थी बेसिकली। तो यहां पे आपको बताया था कि एच हमने ए बी लिया है, ठीक है, तो पोल तो सिमिलर ही रहेगा, मतलब दोनों जो एच आए हैं उनको अगर मैं इक्वलाइज कर रहा हूं यहां पर, तो इस चीज को ध्यान देना, ये हो जाएगा root three multiplied with T x is equals to यहां पे ये क्या आ जाएगा six x plus T x upon root three, ये इक्वेशन बनेगी। और ये रूट थ्री डिनोमिनेटर वाला यहां जाके मल्टीप्लाई होगा तो ये होगा root three multiplied with root three T x which is equals to six x plus T x. Clear? और root three into root three होता है थ्री टी एक्स, तो ये हो जाएगा three T x which is equals to six x plus T x. अब ध्यान से देखना, यहां पे टी एक्स और टी एक्स वाली टर्म सेम दिख रही है, तो ये टी एक्स इधर ले आता हूं, माइनस टी एक्स हो जाएगा, तो ये हो जाएगा two T x is equals to six x, और टी की वैल्यू यहां पर आएगी six x by two x, x से एक्स कैंसिल, टू से सिक्स कैंसिल, तो फाइनली मेरे पास टी जो आया है ये आया है थ्री। टू थ्री टाइम सिक्स होता है तो टी की वैल्यू आई है थ्री। अब आ जाते हैं सवाल के ऊपर, तो टी क्या था हमारा, तो हमारा सवाल कहां पर है, इधर ध्यान देना, सवाल हमारा ये है और यहां पे हमने जो टी लिया था वो ये था, टी सेकंड्स। क्या था ये, let the time taken by a car to reach the point D to B, D से बी तक जाने का जो टाइम था वो निकल के आ गया टी सेकेंड, और यही तो हमें फाइंड करना था। देखो, find the time taken by the car to reach the foot of the tower from this point. This point मतलब डी पॉइंट की बात हो रही थी, तो डी पॉइंट से कितना टाइम लग रहा है, तीन सेकंड का समय लग रहा है। सवाल पे आ जाते हैं और ये हमारा निकल के आया है कि टाइम हमारा आया है थ्री सेकेंड्स। इस तरीके से हमें सवाल को सॉल्व करना था। तो time taken by the car to reach from point D to B, मतलब पोल के फुट तक, वो तीन सेकंड का टाइम आया है। तो एक बहुत प्यारा, एक अच्छा क्वेश्चन, एक ज्यादा मार्क्स का क्वेश्चन, मैं बार बार बोल रहा हूं, इस प्रकार का क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। क्लियर है? बोर्ड कर लेते हैं क्लियर, ठीक है, वापस आते हैं, यहां से भी बोर्ड को कर लेते हैं क्लियर। चलिए देखिएगा, ये पंद्रहवा क्वेश्चन भी हमने एक्सरसाइज से लिया था। यहां तक मुझे लगता है कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 9.1 में। वैसे जो भी 15 क्वेश्चन टोटल दिए हैं उसको आप लोग खुद से सॉल्व करिए, तीन से चार क्वेश्चन मैंने एक्सरसाइज से सॉल्व करा दिए हैं। कुछ एमसीक्यूज देखते हैं, तो कुछ एमसीक्यूज भी जो मुझे लगता था इंपॉर्टेंट हो सकते हैं वो उन पे आप लोग ध्यान दीजिएगा। देखना, पांच कुछ एमसीक्यू आपको यहां देखने को मिलेंगे। If at some time the length of the shadow of a tower is root three times its height. बात को समझना, ये क्या बोल रहा है, कोई समय है, उस समय पे जो लेंथ है शेडो की, तो Length of shadow of a tower, मान लो ये टॉवर है और इसका ये शेडो है, ठीक है, तो the length of the shadow of a tower is root three times its height. अगर हाइट एच है तो ये शेडो जो है ये root three multiplied with H, ये इसका लेंथ है। Then the angle of elevation of the sun at that time, आप बताइए ये एंगल ऑफ एलिवेशन क्या होगा, ये थीटा क्या होगा। क्लियर है? इतना प्यारा क्वेश्चन ये आपको सॉल्व करने के लिए आ सकता है, एमसीक्यूज में मैंने ये दिया है, ठीक है। तो आप बात को समझना, यहाँ पे अगर मैं एक सिंपल सी बात करूँ, सिंपल सी बात ये कि एक ट्रायंगल है ए बी सी जिसमें ए बी पोल है एच हाइट का, ठीक है, और इसकी शेडो की लेंथ दी है रूट थ्री एच, तो इन दोनों का अगर मैं रेशियो बनाऊँ तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, बात को समझना, ए बी अपॉन बी सी, अगर मैं बोलूं C B is equals to H upon root three H, तो ये रेशियो हमें trigonometry में देखने को मिलता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस वाला ये रेशियो हमें देखने को मिलता है टैन में। तो टैन थीटा की वैल्यू क्या मैं बोल सकता हूं कि टैन थीटा की जो वैल्यू होगी वो हो जाएगी h upon root three H, ऐसे मैं बोल सकता हूं। और h से h ऊपर नीचे कट गया तो टैन थीटा की वैल्यू यहां पे आ जाएगी वन बाय रूट थ्री। अब आप लोग वो रेशियो वाला चार्ट याद करो जहां पे tan की वैल्यू वन बाय रूट थ्री होती है तो वो एंगल होता है थर्टी डिग्री का। तो tan थर्टी डिग्री की जो वैल्यू होती है आप लोगों को पता है tan थर्टी डिग्री की वैल्यू वन बाय रूट थ्री होती है। मैं बोलूंगा ये जो वन बाय रूट थ्री आया है ये थीटा यहाँ पे थर्टी डिग्री का होना चाहिए था। तो ऑप्शंस में आ जाइए, यहाँ पे बी ऑप्शन मुझे थर्टी डिग्री दिख रहा है। इतना आसान लड्डू क्वेश्चन एकदम, ठीक है। तो यहाँ पे बी जो है वो 30 डिग्री होगा। बोर्ड करते हैं क्लियर, आंसर चेक करते हैं क्या 30 डिग्री है। यस, देखिए क्वेश्चन नंबर वन का answer B option green tick आ गया। तो इतना आसान एमसीक्यूज आपको एकदम देखने को मिल सकते हैं। बोर्ड करते हैं क्लियर। क्वेश्चन नंबर टू देखिएगा, एमसीक्यू में ही question number two, at some time of the day the length of the shadow of a tower is equal to its height. Similar question, shadow की लेंथ और पोल की हाइट दोनों की दोनों सेम है, ये ये बोल रहा है। तो then the sun's altitude at that time is, again sun का ऑल्टीट्यूड मतलब एंगल ऑफ एलिवेशन आपसे पूछा है। तो सेम क्वेश्चन जो पीछे हमने किया एच बाय एच, तो एच बाय एच यहां पर ये रेशियो बनेगा tan का, tan थीटा का, तो एच से एच कट गया, tan थीटा की वैल्यू वन कब होती है, तो tan थीटा डिग्री की वैल्यू वन होती है 45 डिग्री पे। तो मैं ऐसा कहूंगा कि यहां पे थीटा की वैल्यू 45 डिग्री है, tan 45 डिग्री की वैल्यू वन होती है। क्लियर है ये चीज? तो यहाँ पे आंसर चेक कर लेते हैं क्या 45 डिग्री आंसर है। तो यस, देखिए क्वेश्चन नंबर टू में 45 डिग्री ये आपके सामने आ रहा है।
अब थर्ड क्वेश्चन एमसीक्यू जल्दी से अब आप लोग मेरे साथ सॉल्व करिए। क्या बोल रहा है? A person is flying a kite at a height of 30 metre. तो एक आदमी है जो कि काइट उड़ा रहा है और उस काइट की जो हाइट दी है वो 30 मीटर दी है। तो ये काइट और ये 30 मीटर की ऊंचाई पे काइट उड़ रही है, तो ये काइट उड़ रही है, ठीक है। 30 metre from the horizontal level, horizontal level यहाँ पे किसको बोला है? जहां से वो देख रहा होगा, तो हॉरिजॉन्टल लेवल उसी को बोलते हैं यहां पर, ठीक है। तो एक आदमी काइट उड़ा रहा है तो उस आदमी के साइट ऑफ सीइंग और हॉरिजॉन्टल लेवल, ये ये चीज है। क्लियर है? ये आपको समझ आना चाहिए क्योंकि यही शब्दों का खेल है। तो मैंने जब थ्योरी पढ़ाई थी तो थ्योरी में आपको शुरुआत में ही बताया था हॉरिजॉन्टल लेवल किसको बोलेंगे और आपका लाइन ऑफ साइट किसको बोलेंगे, angle of elevation, angle of depression. तो a person is flying a kite at a height of 30 metre from the horizontal level, ये 30 मीटर है। उसके बाद the length of the string from the kite to the person is 60 metre, ये 60 मीटर आपको दिया हुआ है, ठीक है। Assuming that here is no slack in the string, the angle of elevation of the kite to the horizontal level is, आप बताइए कि क्या उसका एंगल ऑफ एलिवेशन होगा, ये आपको थीटा फाइंड करना है। तो आप देखो यहाँ पे कौन सा रेशियो आपको मिल, बनता हुआ मिल रहा है। अब आपको यहाँ पे पता होना चाहिए, वही पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, अगर मैं बोलता हूं तो यहाँ पे h का मतलब हाइपोटेन्यूज, p का मतलब परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, ये पहला ही मुझे साइन दिख रहा है, ठीक है। तो साइन थीटा, क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं, साइन थीटा की वैल्यू यहां पे होगी थर्टी अपॉन सिक्सटी, तो थर्टी अपॉन सिक्सटी, जीरो से जीरो कटा, three one time six two times, ठीक है, तो थ्री टू टाइम्स सिक्स होता है। तो ये हो गया साइन थीटा की वैल्यू वन बाई टू, और साइन थीटा वन बाई टू कब होता है, तो आप बोलेंगे सर ये 30 डिग्री पे होता है, मतलब बी। तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि इसका आंसर है 30 डिग्री। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर, चेक करते हैं। यस, देखिएगा क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर ग्रीन टिक हमारा 30 डिग्री पे आया है। तो साइन थीटा जो है वन बाई टू, तो साइन थर्टी की वैल्यू होती है एक्चुअली वन बाई टू, तो थीटा यहाँ पर वन बाई टू मतलब थीटा यहाँ पर थर्टी डिग्री आएगा। इस प्रकार से आपने तीन क्वेश्चन एमसीक्यू के देखे। करिएगा फोर्थ क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the angle of elevation of the top of a 15 metre high tower. देखना ये 15 मीटर हाई टॉवर है, ये हमें दिया है, और angle of elevation to the height of the tower, tower की हाइट पे, टॉप पे अगर मैं 15 मीटर टॉवर की हाइट है at a point 15 metre away, तो यहां पे हमें बोला है कि ये जो पॉइंट है ये 15 मीटर की दूरी पे है, ठीक है।
Away from the base of the tower is, तो सिमिलर क्वेश्चन है, एच और एच आया था यहाँ पे, 15 और 15 आया है, आंसर आएगा 1, 15 डिवाइडेड बाय 15 मतलब परपेंडिकुलर अपॉन बेस का, परपेंडिकुलर अपॉन बेस का रेशियो tan थीटा में आता है, तो tan theta perpendicular upon base मतलब 15 अपॉन 15, और ये कटा, ये वैल्यू आई 1, तो tan थीटा की वैल्यू 1 आती है 45 डिग्री पे। आपको ये याद होना चाहिए अच्छे से, चार्ट को एकदम रट लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत इजी होता है। तो tan थीटा 1 45 डिग्री पे आता है, मैं कहूंगा क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर 45 डिग्री। तो देखिएगा फोर्थ क्वेश्चन का आंसर ये सी पार्ट आया। क्लियर है? चलिए एक लास्ट क्वेश्चन, और यहां पे हम लोग चीजों को कंप्लीट करते हुए अब अंत तक आ गए हैं। देखिएगा two poles are 25 metre and 50 metre high, एक अलग वैरायटी का एमसीक्यू या 2 मार्क्स में ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। क्या बोल रहा है, एक पोल है जो कि 25 मीटर का है और दूसरा पोल है जो कि 15 मीटर का है। चलिए ठीक है, तो and the line joining their tops, ये जो लाइन इन दोनों के टॉप्स अगर मैं ज्वाइन करा दूं, मेक्स एन एंगल ऑफ 45 डिग्री। तो ये जो एंगल यहां बन रहा है ये 45 डिग्री का एंगल बन रहा है, ऐसा ये लोग बोल रहे हैं। ठीक है, with the horizontal the distance between this poles is, आपको डिस्टेंस बताना है इन दोनों पोल के बीच में कितना है। तो अगर मैं बोल दूं ये है point A B C D and E, तो दो पोल आपको यहां दिख रहे हैं, एक सी ए एक डी ई, ठीक है। इन दोनों पोल्स के बीच का डिस्टेंस मतलब बी डी निकालना है। तो यहाँ पे ये ट्रायंगल मुझे बनता हुआ दिख रहा है, इस ट्रायंगल में एंगल ऑफ एलिवेशन 45 डिग्री है। तो यहां पर अगर ये टोटल 25 दिया है, ये 15 दिया है, तो 15 के सामने पैरेलल लाइन ये भी 15 होगी, और अगर ये 15 मीटर है तो ये बची हुई 10 मीटर होगी। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि मुझे क्योंकि बी डी फाइंड करना है तो यहां पे जो रेशियो बनेगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस का वो बनेगा C B upon B D which is equals to perpendicular upon base. अब पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, लास्ट में आ रहा है tan थीटा, तो यहाँ पे tan theta perpendicular upon base का रेशियो बन रहा है। मैं कहूंगा 10 अपॉन ये BD, BD बेस है, ठीक है, यही हमें पता करना है, और tan theta tan 45 डिग्री की वैल्यू आएगी यहाँ पे, तो tan 45 डिग्री होता है 1, tan 45 डिग्री की वैल्यू होती है 1, तो यहाँ पे ये हो जाएगा tan BD is equals to 1, BD 1 के साथ मल्टीप्लाई होगा तो BD की वैल्यू फाइनली यहाँ पे आएगी 10, 10, 10 क्या 10 मीटर। इसका मतलब मैं बोलूंगा कि जो दोनों पोल के बीच का डिस्टेंस है वो डिस्टेंस 10 मीटर का है।
ऑप्शन में है क्या 10 मीटर, चेक कर लेते हैं। तो पांच आठ नौ दस, यस डी ऑप्शन। मैं कहूंगा 10 मीटर क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर होना चाहिए। बोर्ड करते हैं, क्लियर आंसर चेक कर लेते हैं। यस देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर फाइनली डी ऑप्शन। तो आप लोगों ने ये एक बहुत प्यारा सा छोटा सा चैप्टर यहाँ पे अंत कर लिया है। दो मार्क्स एक मार्क्स के क्वेश्चंस कैसे बनते हैं, तीन चार पांच मार्क्स के क्वेश्चन क्या क्या इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी से कवर हो सकते हैं, ये पूरी चीजें आप लोगों ने यहाँ तक इस चैप्टर में अंत कर दी हैं, जो कि one shot revision में मैंने आपको दी है। तो यहाँ पे एनसीईआरटी का हो गया one shot revision complete. Sir ये सारे चैप्टर्स हमें कहाँ देखने को मिलेंगे? तो भाई गूगल राजा के पास जाओ, टाइप करो क्या, Magnet Brains. तो Magnet Brains टाइप करते ही इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा, ठीक है। यहां पे स्क्रॉल करेंगे तो यहां पे आ रहा है एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज, इसी के नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा one shot revision. आप जैसे ही उस one shot revision को क्लिक करेंगे तो आपके सामने सारे क्लासेस का वन शॉट ओपन होगा, चाहे ट्वेल्थ हो, इलेवेंथ हो, 10th हो, नाइन्थ हो, एट्थ हो, सेवेंथ हो, सारी क्लासेस का one shot revision एग्जाम से पहले आप लोगों के लिए रेडी है, ठीक है। आप लोग को वॉच करना है 10th क्लास, तो वॉच नाउ पे क्लिक करो। जैसे ही आप 10th क्लास के वॉच नाउ पे क्लिक करते हैं तो 10th क्लास के सारे सब्जेक्ट्स के वन शॉट वीडियोस आपके सामने, चाहे वो फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो, हिंदी हो, संस्कृत हो, Maths हो। तो Maths मेरे द्वारा क्योंकि दिया जा रहा है, स्क्रॉल करिए, Maths पे क्लिक करिए। जैसे ही Maths पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने Maths में सारे one shot revision आपके सामने, जो सारे चैप्टर मैं कंप्लीट कर चुका हूं। आपको जिस चैप्टर का वन शॉट वॉच करना है उस चैप्टर पे क्लिक करो, आपके सामने वीडियो रन होना स्टार्ट। तो इतने ईजी तरीके से आप लोग Magnet Brains पे आके वीडियोस को घर बैठे बैठे देख सकते हैं, वो भी 100% फ्री एजुकेशन। तो 100% फ्री एजुकेशन Magnet Brains का सिर्फ अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आप लोगों के लिए लेकर आया है। तो इस चीज को, इस पूरे जो चीजें मैंने आपको इंफॉर्मेशन दी है, सेम इंफॉर्मेशन आप अपने दोस्तों, अपने फ्रेंड्स, अपने रिलेटिव्स जो भी आपके टच में है उनको भी पास करिए कि किस तरीके से एक अलग चैनल, एक हटके चैनल जो आपके लिए फ्री एजुकेशन लेकर आया, घर बैठ के तैयारी करने का मौका लेकर आया। बस अब आपको हमारे साथ लगे रहना है और मेहनत करनी है। तो लिंक को शेयर करना मत भूलो। मेरे वीडियो को अगर आप वॉच कर रहे हैं, जिस भी टीचर के वीडियो को वॉच कर रहे हैं उसको लाइक जरूर करिए, क्योंकि टीचर का मोटिवेशन यहीं से आता है, ठीक है। और साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो Magnet Brains का चैनल जैसे ही सब्सक्राइब करेंगे तो जो वीडियोस आ रही हैं वो आप तक जल्दी पहुंचे, तो इसलिए सब्सक्राइब करना जरूरी है। तो इस प्रकार से यहां तक के लिए मुझे दीजिएगा धन्यवाद। मिलते हैं एक नए टॉपिक में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। Bye and take care.